लेकिन जब बढ़ी कैसर बाग की ओर हार गई जंग, हुई छल की शिकारी, कबजा कर बिटिश राज ने दिया दंड मुक्ति का दिलासा, ठुकरा दिया प्रस्ताव बेगम में पहचान गई थी अंग्रेसों का जासा, घुलामी को किया ना मन्जूर, आत्म सम्मान नहीं था क रवाना, और साथ लेकर अपनी सेना को, हो गई वो नेपाल को रवाधा, कमी ना ने दिया अपनी सैनिकों की देख भाल में, और लगा दिया अपनी दौलत और संपत्ति, देश और अपनी प्रजा की निस वार्थ सिल्वा करने में, कभी ना होई उन्हें कोई आपत, नेप गई इस्तरी सहास की मशाथ 1857 के जंग के किससे आज भी हर भारतवासी के मन में जोश और उत्सा भर देते हैं ऐसे ही वीरों की प्रेणादाय कहानिया लेकर हम फिर लोटेंगे आजादी की अमरित कहानिया सूचना एवं परसारंग मंत्राले और नेट्फिक्स द्वारा प्रस्तोत फिरनी जैसे काली आखे जिसकी वो है क्रिष्न कली फोनी की बाते न जाने कोई सिखारों के फेरे में क्रिष्न कली क्रिष्न कली क्रिष्न कली क्रिष्न कली शब्द शिरोमनि फुल्य आत्मा करुनातागर ज्यानेश्वर मंगलकारी अंतर यामीन तेजिकिगागर ज्यानेश्वर ज्यानेश्वर संत ज्यानेश्वर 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 जूद पूर के बाजार खान पान यहां का पहनावा लोक संस्कृती एवं हस्थ शिल्प का अलग ही महत्व है यहां के बाजार राजिस्थानी हस्थ शिल्प में अपना अलग ही नाम रखते हैं शहर से 9 किलोमीटर दूर बना मंदूर बाग जूदपूर का एक प्रमुक स्थल है यह जूदपूर के इतिहास के कई स्वर्णिम प्रष्ठों को आज भी संजोए हुए है किसी जमाने में इसे मारवार की राजधानी के रूप में जाना जाता था युद्ध एवं अन्य सामरिक परिस्थितियों के कारण इसे बदलना पड़ा मंदूर का ये महल यहां का सबसे बड़ा आकर्शन है ये समारक एक ही चट्टान पर तराशा गया है इसके नकाशीदार जाली जहरोखे और अलंकरण मोहक है कर दो किवे महता है कर दो समारक पर तराशब ब्सको angiल्ड़ा कुछ चीज़े हमारे लिए दुनिया में कुछ हास ही माइने रखते हैं जिसे उनके बिना हम अपना अस्तित्व धूंट ही नहीं पाते और जो लोग संगीत की साधना करते हैं उनके लिए तो जिंदगी में संगीत से बढ़कर और कुछ भी नहीं सुरों से ही वो अपनी जिंदगी सजा लेते हैं ऐसे ही लोगों की तपस्या से संगीत का सित्व चुरस्थाई बनता है और जो लोग संगीत की दुनिया में अपनी एक जेगह बनाना चाहते हैं अपना एक सपना पूरा करना चाहते हैं ऐसे ही लोगों के सोरों से बनता है हमारा ये कारिक्रम स्वरांजली जिसमें शामिल होते हैं हमारे साथ कुछ उभरते फनकार स्वागत है आप सभी का हमारे इस खास प्रोग्राम में आज सबसे पहले आईए आपको सनवाते हैं राग पूरिया धनाश्री पूर्णिमा वेनुगोपाल के आवाज में कर दो भादा हैं में कारे दो प्रोग्राम में पूरूपाल लंग पूर्णिमा वेता हैं में झावाज में आपको सने वढ़को सी कार वेता हैं हुँ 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 कर दो कर दो दो तो हो बतर बातर दो कर दो कि और है नहीं है कर दो है झाल झाल पन घटवा जाने ना पाम में पन घटवा जाने ना पाम में बीच ही नाच नचावत मुहना कैसे जल भर लाओं मैं पन घटवा जाने ना पाम में पन घटवा जाने ना पाम जाने ना पाम में जाने ना जाने ना पन घटवा जाने ना पाम में जाने ना पाम में जाने ना पन घटवा जाने ना पाम में जान घटवा जाने ना पाम जाने ना पाम में जाने ना पन घटवा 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 जाने जो कही है कहां सो यागत जो कही है कहां सो यागत तो कुल लाज न जाओं मैं नीत जुग राज ये मग जैवो कॉल रार मजाओं मैं पन गटवार जाओं जाओं मैं पन गटवार जाओं पमधा मग पमधा मग पमधा मग पमधा पन गटवा जाओं पमधा जाओं पन गटवार जाओं मैं पमधा जाओं जानने नपाम पान घटवा पन घटवा पन घटवा जानने नपाम पायनिया जनकार मोरी पायनिया जनकार पामघप माघ मरेगर सपायनिया निरेगा मधा पामघप माघ पायनिया जनकार पायनिया जनकार मोरी जनन जनन बाजे जनकार पायनिया जनकार मोरी जननन बाजे जननन जननन बाजे जननन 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 बाजे जनननन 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 जननननन जनननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननन समझत नाही पिया समझाओं पिया समझाओं समझत नाही सास ननद मुरी देल की गारी पायलिया जनका मुरी पायलिया जनका समय गारी पायलिया जनका परमधे में इस बहंद कर दो जाए पर्मादे दो जो कुछ एपैंपाई यह जने पार पायनिया जन्पर, जन्पर, पायनिया जनकार पायलिया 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 जनकार मोरी पायलिया जनकार पायलिया जन चन कर पायलिया जन कर पायलिया जन कर पायलिया जन कर पायलिया जन आ अब ही हमने सुना पूर्निमा वेन पूपाल को अब आये सुनते हैं हबीब अली की आवाज में एक तुहजल हो माँ हो माँ गुजर तु जाएगी तेरे बगेर भी लेके बड़ी उदास बड़ी बेकरार गुजरेगी वो शक्स के जो दिल से हमें भूली गया है वो शक्स के जो दिल से हमें भूली गया है खुश्बों के तरे जहन के साचे में रचा है वो शक्स के जो दिल से हमें बोली गया है पत्थर का जिसे जाने कर तुम फेड़ी गया है पत्थर का जिसे जाने कर तुम फेक गये थे वो कांच के टुकडे की तरे तोट गया है वो कांच के टुकडे की तरे तोट गया है वो जिसके लिए हमने जमाने को बुलाया वो जिसके लिए हमने जमाने को बुलाया है रते हैं वो ही शक्स हमें आई बूने गया है है रते हैं वो ही शक्स हमें आई बूने गया है वो शक्स के जो दिल से हमें आई बूने गया है इस बार गया है तो पलट कर नहीं आया इस बार गया है तो पलट कर नहीं आया मुश्किल में जो हर वक्त मेरे साथ रहा है मुश्किल में जो हर वक्त मेरे साथ रहा है वो शक्स के जो दिल से हमें बूने गया है कारो वक्त मेरे साथ आया वो जिसके लिए हूँ ने जमाने को बुदाया है रते हैं वो ही शक्स हमें आइबुद गया है वो शक्स के जो जिल से हमें आइबुद गया है वो शक्स के तरे जहने के सांचे में रचा है वो शक्स के जो दिल से हमें बुद गया है हबीब अली की इस खुबसूरत सी घजल के बाद अब आये सुनते हैं राग मिया की मलहार डॉक्टर प्रबल शर्मा की आवाज में और मृबल शर्मा की। झाल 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 झा कर जे मैं तेरो कर जे मैं नाम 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 करीम नाम करीम नाम करीम नाम नाम करीम नाम, नाम, कर नाम, आदरो, दुख दरिद्रधू, कर दो, रखेज जय, बुरा, बुरा के, कि जय, कि जय, दुख दरिद्रधू, दूरगी जय सुख़ देहो सबनको अदार गदिनत करता है सुन करता है सुन करता है करीम नाम ते रो तुब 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 करीम नाम करीम नाम करीम नाम ते रो तुब करीम नाम करीम नाम मामा मत ये तू साहिव बस्तारा करे मना करीमा मामा करीमा आम दे कर करे मना मामा आम दे करे मना आम दे करे मना आम माम दे करे मना आम दे करे मना आम दे रेना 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 दे रेना दे रेना दे रेना दे रेना द उस्पर दिर गख़ई कर दें जब कर현ाना बिल्टना, बिल्टना, बिल्टनाइज और तना, टिरमाईज एगाल, वको भीडिए एगाल, खखेक रखेक रखेक, जोपी बाएजों तिरमाईज१ जैना, टिरमाइज भीजिए। कर दो कट अ कर दो कर दो घरे न अ और आ और प्रॉन तॉ तॉरे तॉरे तॉंट तॉ पीस प्रॉन में ऑना इं पी झीं झीं बेंट अंद व्य और अप प्रणी बेंट लैंट आपिंटर दोप्रिश्टिम आप न तर हम आप लोड़ कस दोप्रों ट्वर्णी तर प्रमयर को लोड़ प्रम आपिंटरी खेंटरी तर हम अजिए दिर्दिर्दिर्दिर्दिर्दिर्दिर्दिर्दिर्दिर्दिर्दिर्दिर्दिर्दिर्दिर्दिर्दिर्दिर्दिर्दिर्दिर्दिर्दिर्दिर्दिर्दिर्दिर्दिर्दिर्दिर्दिर्दिर्दिर्दिर्दिर्दिर्दिर्दिर्दिर्दिर्दिर्दिर्दिर्दि नरिदरे यलो में, यलेय यालो में तैक Τाक्डूम् धमलड़ रेक्रटा कर्ता करते पिट सब्भांचे, त्रूमख नह ले समें, नरिदरे याली रेक्रटा करते, तो ये थी आवाज डॉक्टर प्रबल शर्मा की जिसमें हमने सुना राग मिया की मलहार अब आए सुनते हैं नूपुर शर्मा को जो सुनाने जा रही है हमें राग अहिर भैरव आए सुनाने और सुनाने प्रबल शर्मा की जार भैर की जार प्रने झाल शर्मा सर्मा की मलहार हम अजलने के आ, हुआ है, हम अजलने के एक झाल है, है। कैसे मना आलु रे कैसे मना आलु रे कैसे मना आलु रे बुजाओं अब कैसे तोहे रे बुजाओं अब कैसे तो हेरे संजाय आरी आरी ने कैसे मना आलू दे कैसे मना कैसे मना आलू कैसे मना आलू कैसे मना आलू दे कैसे मना आलू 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 पुजाना मुझे अब रे पिया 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 आ आ उजोना मोजे अबरे पिया उजोना मोजे अबरे पिया उजोना मोजे अबरे पिया उजोना मोजे अबरे पिया करू नास दें ऋजोनास दें हमो पिया करू नास दें हमो पिया करू नास दें हमो पिया संजाय हारी हारी bearing कैसे मना आलु रे कैसे मना आलूंदे टेरा माँ पढ़ एक्यान कैसे मना आलूंदे कैसे मना आलूंदे कैसे मना आलूंदे आ, कैसे मनाय आ, कैसे मनाय आ, कैसे मनाय आ, लूरे कैसे के दे मनान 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 कैसे बुलाओं अगर, कैसे तोधे रे दम जाये हारी, हारी रे कैसे मना, आनु ने कैसे मना, कैसे मना, कैसे मना, आनु ने दीरे-दीरे, आज के कारिक्रम के आखरी पड़ाओं पर आप उचे हैं हम, और चलने के पहले, आए सुनवाते हैं आपको सपना वेहना के आवाज में, राग शुद्ध सारंग आप अजिए पी अरबा मुर्मी तबाः काय करता मुसरार मी अरबा मुर्मी तबाः पी अरबा मुर्मी तबाः काय करता मुसरार पी अरबा मुर्मी तबाः में अरबा चाद पिया मरी मानत नाहे चाद पिया मरी मानत नाहे वेनते करत हु में बार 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 करत करत रो चाद पिया मरी बार बार करत है में बार। करत करत है करत रहे पिया सोता प्यार्मा, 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 प् कर दो कर वय झाल कर दो कर वारीㅊ कर दो कर दो कर दूठे हैं कर दो मेर मेरμα कर दो कि अ दो कि अ अपने हुआ खाने कर दो गसा। भापि अर्बा मुर मितबा नमद्बाद crom पी आर्बा मुर मितबा दाये कराक हो सेर अरबी अरबा अरबी अरबा अरबी अरबा अरबी अरबी अरबा अरबी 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 अरबा अरबी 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 अरबा अरबी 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 अरबा अरबी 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 प्रावरा दो कि वह दो जो जब जोग दो सुटने जब आखे ब मुरवा हमेशा है मुरे मितवापी आरे मा मुरे मितवापी आरे मा हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ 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 हु लाप लाप व का टाम का छो हो एकितोगी खंग कर दो कि आप, कर दो का दिए को. कंता-क प deep-pporte, चा-क, जा और. और भेदे, क्यों तो find me! तदरी आब जया भेक्पीया करूद में, अबेभ आब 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 में! यार आब प्रूद निया खायद करक्षा हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ हुआ है हुआ हुआ है हुआ हुआ है पियार्फ। मियर्फ। पियार्फ। हुआ करता तो आप देख रहे हैं डीडी भार्दी स्वाद और संपूर्णता का उत्ता महसा कौन नहीं चाता स्वादिश खाना बनाना कौन नहीं चाता परफेक्ट कुकिंग करना वाँ क्या तेस्ट है अठारो सो संतावन जब आजाद हिंदुस्तान के सपने ने जन्म लिया आये जाने उन वीरों के बारे में जिन्होंने सवतंत्रता की निवरक करे दिहास रश्दिया थे भारत के एक वीर सपूट भासकर राओ बाबा साहब था उनका नाम नारगुंड करनाटक के थे वो शासक किये थे अनेक गौरशादे काम थे बाबा साहब एक बात से चिंतित था नहीं उनका कोई उत्रा धिकारी निश्चे किया एक संतान को गोद लेने का क्योंकि अगला राजा चुन्ने की थी बारे अंग्रेजी अफसरों ने ठोकराया प्रस्ता और किया उनका अपमान क्रोधित हुए बाबा साहब और जारी कर दिया बदले का फर्मान उत्तर भारत के स्वतन्थता संग्राम से हुए वह प्रेरित एकत्रित कर अपनी सेना को उन्होंने विद्रोग कर दिया घोशित इस प्रकार दक्षिन भारत में भी वो ले आये क्रांती की ज्वाला और अंग्रेजों को प्राजित करने का कार्यकाज समھाला एक दिन ऐसा आया आफसर पास के गाउं में आया था जेमस मैंसन नाम का एक अंग्रेजी अफसर बाबा साब भोले नहीं थे अपमा और बोल दिया उस पर हमला मिर्तु की खाट उधार दिया उसे और पूरा किया अपना बत्मा ख्रोधित बिटिश राज ने किया नारगुंद पर वार धूल चटा दी बाबा साब की सेना ने हुई अंग्रेजो की हार कुछ समय बाद हुआ एक और लिट और अंग्रेजो ने गिरफतार किया बाबा साहिब को आखिर कार लगाई उन्होंने मात्र भूमी की जै और निसंकोच सूली को किया स्विकार थे वो ऐसे महापुरुष हस्ते हस्ते देश के लिए निवशावर कर दिये अपने प्राण भारत वर्ष हमेशा याद रखेगा भासकर राओ बाबा साहब का महान वलिदान 1857 के जंग के किस्से आज भी हर भारत वासी के मन में जोश और उत्सा भर देते हैं ऐसे ही वीरो की प्रेणादायक कहानिया लेकर हम फिर लोटेंगे आजादी की अम्रित कहानिया सूचना एवं परसारन मंत्राले और नेट्फिक्स द्वारा प्रस्तुत एक नई सुभा एक नई उडान एक नया सफ़र मनुरंजन मस्ती और सेहत की एक नई शुरुआत सोमवार से शुक्रवार प्राधा आठ बचे डीडी नैशनल पर अन्त ज्यानेश्वर शब्ध शिरोमनि पुर्न आत्मा करुनाता घर ज्यानेश्वर मंगल कारे अंतर यामी तेज कि गागर ज्यानेश्वर ज्यानेश्वर अंतर ज्यानेश्वर ज्यानेश्वर आलंदी की फूच धरा पे ज्यानेश्वर रहते थे शीतल निर्मल ज्यान की गंगा बनके वो बहते थे धर्म दया भक्ती की मूरत प्रेम का मंतिर ज्यानेश्वर ज्यानेश्वर बंत ज्यानेश्वर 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 संक्रिति के इति हाथ में सर्ण पुष्ट एक और जुडा सिथ बेट में दिल्ग स्वर्ग कांके कनों का बार सुना धेद भाव को जड से मिटाया ज्यानेश्वर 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 संता जाने श tutor संता जाने शौर संता जाने शौर बुर्ता है मअ है है साइल केता थli भबास का विवाह पश्टत श्फ और सन्यास प्याक्तर पुनां ग्रहस्ताश्रम न्यायसन के सामने पहली बार ऐसा प्रश्ण उपस्तित हुआ है ऐसी अवस्था में मालकों को शुद्ध करने के लिए शुति श्मति बेद कहीं भी शास्त्राधार नहीं है सन्यासी के पुत्रों को शुद्ध करने का शास्त्राधार ना होने के कारण यह न्यायपेट उन्हें सुद्धि पत्र नहीं दे सकता ब्रम्ह सबाई आदेश देती है कि इन बालकों को आजन्म ब्रम्ह चारी रहकर इश्वर आराध्ना करना ही उचित होगा किन्तु धर्माचार्य जी काशी के ब्राम्हन जिस सत्य को मानकर हमारे पिता को ग्रहस्थाश्रम जाने के आग्या देते हैं उनके पुत्रों को धार्मिक संसकारों के लिए धर्मपीट की मान्यता क्यों लेनी चाहिए केवल व्यवाहर हेतु हम शुद्धी पत्र मांगने आए थी मानो धर्म में मानोता का अपमान रूप बिन्न होने पर भी एक ही ब्रह्म सचेतन तत्व से सारी जीवसुष्टी व्याप्त है अले मूड मालक हम यह से शास्त्री पंडित और कुम में एक ही ब्रह्मतत्व बिराजमान है निश्चित चैतन ये एक ही है चराशर स्रिष्टी में विहार करने वाले सभी प्राणी मात्राव में ब्रह्मतत्व अस्थितो मान है अच्छा अच्छा वो जो भैसा है उसका भी नाम ग्याला है हम सब में एक ही प्रह्मतत्व है तो क्या उस भैसे में और हम में एक ही प्रह्मतत्व है निसंदेह, सभी पशुपक्षी प्राणी में प्रह्म सचेतन तत्व अस्तित्व मान हैं, अस्तंभूँ, अस्तंभूँ, जिसे निर्गुन, निराकार, परब्रह्म का ज्ञान हुआ है, उसे अवकाश का चंद्र और कटवरी के जल में प्रतिभिंबित चंद्र, इसमें कि उन्हें भी भाव भावन एह होती है, तुक दुक तो होता ही है, जो आत्वा मनुष्य में है, वो उनमें भी है, ब्रम्म तत्व अनन्त व्याप है, कहता है पशुकरो रोहमा सत्मा एक है, हम क्या पशु है? मुर्क? और इस बैंसे का पाई जैसा है अब इस सिन्द करना हो ए अब आप साथ सित्फ रभार्भाकर। ये सिद्ध होना ही चाहिए, चाहिए चाहिए, चाहिए चाहिए, चाहिए चाहिए, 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 च आप स्वयम साक्षात भुदेव। आपकी आज्या प्रमान है। आपकी इच्छा हो तो अवश्य भैसा वेद रुचाओं का उच्छारण करेगा। निवर्ति रादा, आज तुम्हारी परिक्षा का क्षण है ज्ञाना। हर शरीर में वास करने वाले इश्वर को पुकारो। प्रार्थना करो। उस प्रार्थना से मानवी मन में मानोता के जहरने बहते हैं। अखिल प्राणी मात्र में वास करने वाला आत्मा एक है, अविनाशी है। ये इस चमतका से सिथ्थ करो। तथास्तु। जो आज्या अगनी मीले पूरो हितम यद्यस्यदेव मृत्य जम् तुम्हें वेद रुचा बोलने का अधिकार नहीं है श्रीमान, वेद अपवरुशय है, जन्मचात हर मानों को ज्ञान का अधिकार है आत्मा, मैं तुम्हें आवहान करता हूँ, विद्यानों की आग्या है, कि मेरे साथ वेदर रुचा बोले ओ अगनी मीले पूरो हितम, यद्यस्यदेव मृत्य जम् भूतारम रत्न धातमम, ले भी शिरियो नूता नैरुता, सदेवा एह वक्षदी, अगनी नारही मश्रवत पोशमे वदिवे दिवे आगने, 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 आग ज्यानिश्वर महराज की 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 कि तो उनका आचरन करना, या कि और आपका आजिकार है, हम आपकी सहरण में आये हैं। खेक्यानेश्वरा, आपको समझने की यथा शक्ति भी हम में नहीं है। धर्म ग्रंथों के पढ़न, कर्म कांडों में ही हम मगन रहे। कि तो ऐसा समर्थ, ऐसा आचरन हम में कहां। इस धर्म पीठ के उच्चासन पर बैठने का अधिकार आपका है, मेरा नहीं। मैं क्या आपको सुधी पत्र दे सकता हूँ। आप ही मुझे अपने चर्णों में जगा दे देजिए। आज मैं धन्य हो गया। वो लोग आइश्वर महराज की है। मुक्ताई, यहां आओ, बैठो। आईए बैठो। क्याने इश्वर महराज की। भुखा बोले कुन घुन, हवा चले रुन घुन, दाजी ताथी घुन, प्रबवर तुम आओ, प्रबवर तुम आओ, प्रबवर तुम आू, मिधा बुले जुन धुन हवा चले रुन जुन नाजी साना सी धुन प्रभु अर तुम आओ प्रभु अर तुम आओ मिधा बुले जुन जुन धुन चन्रमा का दर्बन संपारु संदन दिना देवसिन धिंदन कुछ की दिना भाये पुर्च की देना भाये मिधा बुले जुरु दुन संदन का सोला भड़का ए जाला गोविंद दू पाला मेरे घर तुम आओ मेरे घर तुम आओ मिधा बुले जुन मेरे घर तुम आओ कोई अलसा न्यारा गेत तुम्हारा लागे ना प्यारा मोहन की दुनी मेरे मोहन की दुनी मेरे जुधा बुले जुन जुन हवा चले रुन जुन लागे ताया की दुन प्रभु अर तुम आओ प्रभु अर तुम आओ मिधा बुले जुन जुन जुधा बुले जुन जुधा बुले जुन कर दो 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 ओम नमाश्षिवा कर दो झाल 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 यह सब किस ने किया? इतनी स्वच्छता? आंगन तो दर्पन की तरह चमक रहा है। यह पूजा पाट करने वाला कौन हो सकता है? यह सब कौन कर रहा है दादा? और क्यों? तुम कौन हो? सब कुछ त्याक कर आपके चरणों में सेवा करना चाहता हूँ। त्याक कर? ऐसा क्या था जो त्याक कर आना पड़ा? पुछ नहीं। मुझे अपनी चरण में ले लो बस ना तीन सेवा की अनुमती देदो जया करो जया करो प्रभू। तखाज देवा मैं धन्य होगा देवा मैं धन्य होगा धन्य होगा। धर्माचारे के वक्तवे के कारण मैं बहुत विचलित हो गया ग्यान दागा। वो धूर्ट, कप्टी आपका बहुत अनादर करता है। ऐसी मूर्खता पूर्ण बातें करना त्या उसकी बुद्धि हिंता के लक्षन नहीं है। नहीं सोपान, वजरभूशन जी हमारे लिए आदर्निय हैं और सदा आदर्निय रहें। हाँ सोपान, आज हमारी प्रटकी, हमारी उन्नती का सारा श्रे वजरभूशन जी को जाता है। जैसे नास्तिक ही सबसे बड़ा आस्तिक होता है। वैसे ही निंदक ही सबसे बड़ा शुक्चिलतक होता है। और वजरभूशन जी जैसा हमारे परिवार का सच्चा मित्रों और कोई नहीं। कि वज्रभूशन जी के कारण हमारे माता पिता को समाज से बहिश्कृत किया जैता यदि हमारे पिता समाज में रहते तोत्सवों शके संबंदियों और कर्म कांडों में कालापव्य होते हैं हमें एश्वर साधना का एकान बज्रबूशन जी के कारण ने है समाज की घ्रणा अनिंदा ने हमें आत्म केंद्रित किया, अध्यान से साधना बढ़ा में झाती बाई ये वहिस्कृत होने के कारण आं पज्रबूशन जी ने हमें समात से वहिस्कृत किया और उन्होंने हमें पैठन भेजकर सामाजिक और धार्मिक प्रतिष्ठा का अधिकार दिलाए। दावन के बिना क्या रामाएं। दुर्योधन के बिना क्या महाभारत। मैं इसे दुष्ट बृत्ति नहीं। जाग्रत दृष्टी कहता हूं। हमारी निंदा से लोग हमें हमारी त्रुपियां बताते हैं। जो आती आवश्चक हैं। जैसे आज वच्रभूशन जीनेगे। हम लोग जयगोश में मगन हैं। अथ्वाप भजन किर्तन से पेट पालने वाले साधू बन गएं। बजरभूशन जीने सत्य कहा सोपान। यह हमारे जीवन का लक्ष नहीं है। यह हमारे जीवन का लक्ष नहीं है। हाँ ग्यानन। धर्म याने अंदश्रत्त तर्मकांड याने धर्म इन पुरातन भारमिक शंखलाओं को तोरकर हमें भागवध हम तथा मानोता धर्मका प्रचार करना है। वाज्चे हम जन जागरतिका उवरत लेते हैं। पुना वज्रभुशन जी को प्रणाम करके यह कार्य प्रारंब करते हैं। दन्य जन्य ग्यंचर ग्यानेश्वरा दन्य शमा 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 इस मतिमन्द को शमा करो शमा करो आचारे जी यह आप क्या कर रहे हैं या देश्वरा मैं अपनी नीचता और आपकी योग्यता जान चुका हूँ मुझे दर्माचारे कहकर न जित मत करो यह आत्म ज्यान की घड़ी है वजरबू फेंडी आज मैं आपको आचारे कह सकते हूँ कि आपके कारण केवल आपके कारण हमारी उन्नती हुई आचारे जी मैं बड़ा राक्षुस बन गया था कर्मपराण्विट जल्पल और पुत्री रुख मिड़ी कावध करने वाला कराने वाला मैं नारादम हुँ मुझे ख्षमा करो लिवर्ट की नाता है को बंदेवा ख्षमा कर दो पश्चा पापी पापक्षालन होता है आचारे जी नहीं पहले कहो ख्षमा कर दी अच्छा ख्षमा कर दो अब अलंका पुरी चलो और इस पतित को तु आगे तका अउसर दो हम आएंगे आचारे हम अवश्य आएंगे कें तु अभी मैं आज मैं खावध हो मैं कि अधन्य धन्य हो गया मैं कसुरी मुर्ग की तरह पागल हो गया था कसुरी की सुगंध मेरे पास थी और मैं उसे अम्हान में ढूंता रहा अधन्य ग्यानेश्वरा धन्य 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 हुँआ हुआ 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 आप देख रहे हैं टीडी भार्थी फिरनी जैसे काली आखे जिसकी वो है क्रिश्न कली भूनी की बाते न जाने कोई सिधारों के फेरे में क्रिश्न कली क्रिश्न कली क्रिश्न कली क्रिश्न कली अपने बिजी डे को दीजिए एक परफेक्ट स्टार्ट यहां होगी आप से जुड़े तमाम मुद्दो परबात दूर दर्शन का खास शो आ गया है आपके पास डीडी मॉनिंग शो अठारो सो संतावन जब आजाद हिंदुस्तान के सपने ने जन लिया आये जाने उन वीरों के बारे में जिन्होंने स्वतनत्ता की न्यू रखकर इत्यास रच दिया कहानी है ये दो युक्ति पूर्ण योजना करताओं की जिन्होंने आसाम में आजादी की दोर समहा दी थी उनकी अनोखी जोड़ी नामधा मनिराम पियाली शुरुआत की मनिराम दिवान ने कलकत्ता से बजा दिया विद्रो का बेगुल गुंज जिसकी पहुँची आसाम तक और बिटिश राज के होश हो गए गुल पियाली बरुआ ने बढ़ाया कदम और किया सहय योगों को प्रेरित स्वतंतुरता संग्राम की ऐसी योजना देख अंग्रेजी अफसर रहग है जकत मकसद था एक अंग्रेजों के चंगल से बचाना है असाम का सिंहासन थे राजकमार कंदर पेशवर योग्य भरपूर था जिनमें नित्त और अनुशासन चारो और फैल गई क्रांती की ज्वाला राधीन कर अंग्रेजों को लाना था एक नया उजाला धावा बोल दिया सेनानियों ने कोला घाट से नोगोरा और जोर हाट से नागाओं सुनून भरा था मन में की अंग्रेजों को है फगाना उल्टे पाओ समय बीता और फिर नियती ने चली एक ऐसी चाल मनीराम के खुफिया संदेश पढ़ गए गलत हाथों में और कमजोड पढ़ गई ये ठाल लगा दिया राज द्रोका रोप किया मनीराम प्याली को गिरिफतार लेकिन बुछा न सके आजादी की आग को हार कर भी नहीं होई थी हार मनिराम पियाली को अंग्रेजों ने चढ़ा दिया सूली पर अपनी देश भक्ती के लिए आज और सदा के लिए वो रहेंगे आमर अठारो सो संताउन के जंग के खिस्से आज भी हर वारतवासी के मन में जोश और उत्सा भर देते हैं ऐसी ही वीरो की प्रणादाय कहानियां लेकर हम फिर लोटेंगे आजादी की अमरत कहानियां सूचना यह वंपरसारन मंत्रा ले और नेट्फिक्स द्वारा प्रस्तुत जरुरी खोसला उसके खातिर चली बनाने चिडियां छान मारी उड़ उड़ के उसने शहर की सारी गलियां छोमड पट्टी खोड़ा कंद की शोर पिवारी कुंडें रैमिक भारी हवा प्रदोशित यहर की अतकंडें पेड जो ढूंडें कहा उन्होंने ऐसा कुछ मत करना धूल धुए में हम घुटते हैं उसको ना मरवाना लगा उसे चलू नदी किनारे राहत मिल जाएगी कीडे मकोडे ठंड हवा की सुविधा मिल पाएगी पर क्या देखा नदी बनी है गटर बड़ा इक गटा किनिया कूडा जल में बहाए आज में बन गया अंधा सोचा फिर चिडियाने जंगल जाना सबसे अच्छा पाया उसने कटे पेड़ और जंगल सारा बुच्चा हावा पानी सब दुशित हो गया कुछ भी बचाना अच्छा कैसे जिएगा इस हालत में मेरा भावी बच्चा सोचा फिर चिडियाने बच्चा पैदा मैं न करूँगी धविश्यों ही नई पेड़िका ना बरबात करूँगी करके पहले दूर त्रदूशन सुन्दर जगत बनाना जीना जीने देना सबका जीवन सुखी बनाना जीवन सुखी बनाना कुंदा हो कर साइका मिला हो अक्षर ठाइका स्वादों से भरी पेत है खुश फैमिली और पेत है फिर जुन्दगी तो ग्रेत है वाह क्या टेस्ट है वाह क्या टेस्ट है वाह क्या टेस्ट है वाह क्या टेस्ट है वाह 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 Good food is not a leisure. It is a lifestyle. A lifestyle that can help you to think better, to live better and to work better. A lifestyle that can help you to become a great version of yourself. Don't you want a lifestyle like that? So come on, let's learn to cook good food. Namaskar, I am Shrapta Kapoor and you are watching our favorite cookery show. The name is Wahh! What a taste! Wahh! What a taste! So friends, we have reached Eros Hotel Nehru Place, where almost everything is available. With a wide range of restaurants, spa salon, gym, aerobic centers, business centers, shopping arcades. So all in all, it's a perfect destination for you all. So now let's go to our final destination, which is our food corner. So let's go! So friends, as you can see, we have reached our food corner. And let me tell you, this is the food corner where our talented chefs, you can learn from different different cuisines, different different dishes, hand pick and learn from different cuisines. So let's go! Which cuisine are you going to learn today? This is what we call our chef. Welcome, Chef Lawsell. Hello, viewers. Hello, Sharda. Hello, Chef. How are you? I am good, Sharda. How are you doing? Very fine, Chef. I am feeling something different today. Please tell us, which cuisine are you going to learn today? Today, we are going to make a very tempting dish for Chinese cuisine. Chicken Dry Red Chili. Wow! What a taste! Wow! So today, we are going to learn Chinese cuisine today. That is really nice, Chef. So first, let's see some fun facts. Absolutely, Chef. Red Chili's, why don't we use red chili's, so why don't we use red chili's? Absolutely. There you go. Friends, what do you know? Dried red chili peppers' shelf life is more than fresh red chili peppers. And because of the dry peppers, these peppers over time, or in the cooking time, never lose its taste and flavor. Moreover, in the cooking process, we use dried peppers as fresh peppers, as fresh peppers as fresh peppers as fresh peppers. I just love these hot and spicy dried red chilies. Chef, let's see. We use many cuisines from these cuisines. And these red chilies have its own flavor in each cuisine. In Chinese, the dried red chilies are much more used. The main ingredients are much spicy. Alright, Chef. So, let's start. What is going to be the first step? Wow! What a taste! Let's start. Let's start. Chicken breast, chicken thigh, one into two. Marination, let's start. The basic Chinese, basic marination is very simple, which comes in every meat and seafood. Okay. We'll add some broth powder, salt, salt. Some vegetarian mushroom sauce. Add a little bit of soya sauce. Wow! Soya sauce marination, Chef. Soya sauce marination, Chef. Pronounes. It's not. Unpl прич Reform, Petrat. We'll add some corn flours. Normally, when we get a potato starch, Whatever we prefer inside, finish everything with corn flour. Add a little flour, grid washing boundaries. और इसके बाद मिक्स कर दिए प्रॉकली तरीके से पूरी कोटिट होना चाहिए अब मैं आप दाला हूं और दाला हूं आप दो हाँ नौद आप दुगा अब मैं जब कर दो सकते हुआ है खोड़ा सा फ्लेंगा नहीं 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 जादा ही गर्म होगा देन देखिकन के जो और हड़ जाएगा और रधा यह हो गया हमारा चिकन लगब हो गया I'll strain the chicken और बीज बीज में इसको जो भी आप गर में जो पैन यूज कर रहे हैं हलका सा ऐसा करते जिए ताकि छिपक न जाए इस चिपक न जाए इस चिपक न जाए इस चिपक न जाए इस चिपक न जाए तब जब हम नमक जाएदा हो जाते है ग्रेवी में गल्ती से so what will you do to reduce the salt? अब आप सोचे इसके जवाब मैं जो नेक्स सेग्में पे बता हूँगा what is going to be the next step? अब हम शुरू करें के इसको दीमी आप में हलका सा तो बड़ी लस ओल क्योंकि जब हम लास में बता हूँगा I'll tell you उसमें भी हम सिस्मी ओल जो कोट करेंगी जो पहला जो इंग्रेट है हम डालेंगे डायरेट चिली अगर if you want to like a more spicy you can add more चिली अब हलका सा जब डायरेट चिली को बर्न होना चाहिए बर्न होने के बाद then we'll add a जो गालिक है Chinese के the main ingredient garlic and chopped ginger इसको हलका साम साथे करेंगे इसको हलका साम साथे करेंगे इसको साथे लोग फ्ले में ही साथे करेंगे साथे करने के बाद अब हम डालेंगे यह शेड़ जो अनियन है शेड़ आनियन है साथे करेंगे जब हम अनियन हलका साथे होने के बाद तब देन बील आद चिकन साथे करेंगे तक लिए अनिया उने खाने करें हम ने दाल दे अंचिकन जासे लिए टरिए जीए सोल्ड हम वेसे बहुत कम यूस करते है बिकास्ट विसकोज उस जो मुझरोम का जो साथे जैसे के बाद पार्ट में भी आदी एक सिसनी है तो we'll keep a very last of this जो मुश्रूम को जो सॉस है ये यूस करेंगे ज्यादा इसमें ज्यादा ही फ्लेवर है अब दालेंगे सोई सॉस अब दालेंगे चिली पेस्ट तो पेपला इसमें ज्यादा डाल दालेंगे तो इसमें रड़ कलर आरहे है जो कि चाहिए होता है, दिमांड़ होता है बदीजिए अब जो एंड में जो दानिया का एग फ्लेवर है ये जो पता जो है वो जल्दी ही जड़ी ही जड़ी ही पक जाता है अ वेय्त बदीजिए प्रूदी मㄳैंद असकां जड़ी ही- अज्यम अड़ी हम को कि वांड टालेंगे अथा की वांड़ी है डालेंगे खुट कि वांड़ी है आपि आट एगनंगे धुट को दीच कहँटो है जिसके अगर इसमें थोड़ा साथ स्मेल है चिकिन का इसके श्मेल बीडियूस करेगा और जो शाइनी होगा और विधर्स और जो कोकिन वाइन और सेसमी ओयल शेव मैंने बहुत बार नोटिस कि है कि हम चाइनी कुजीन बनाते हुए ये एंद मी को किण ओयल दम नियाल आशिरक जड़ जाल दें यइसा क्यों है यस इसलिय है कि जब इसके एक शायनी रेता ही अजो फ्लेवर जो है जो lucky Lakshmani रїत 갑िक फ्लेवर जो है जो पुर च्रीवर जायन अच्रीवाइग MEMद वर सिभा ओंडिक्ट में करता नाव को वीवर्स यह दिशिस रेड़ यह लीग्ड कर देख गार कईगम है हमारा चिकन रेड चिली, let's taste it now, wow chef I must say this is perfect, thank you Sharda I'm sure the viewers also love this, yes chef definitely, यह बना ही इतना delicious है कि viewers को पसंद करना ही पड़ेगा, लेकिन गर पर ट्राइ करने के लिए आपको पहले रेकिन देखना पड़ेगा, go for it, let me enjoy till then, wow क्या टेस्ट है चिकन ड्राइ रेड चिली बनाने के लिए सबसे पहले चिकन ठाई को डाइस्ट पीसेज में कट करें, अब एक बोल में डाइस्ट चिकन, ब्रॉथ पाउडर, सॉल्ट, मश्रूम सॉस, सोय सॉस, कॉन फ्लार, पानी डालके मिक्स करें और मेरिनेट करें चार से पांच खंटे तक, मेरिनेशन के बाद ओयल डालके उसे फ्राइ करें, अब पान में थोड़ा सा ओयल, ड्राइ रेड चिली, चॉप्ड गालिक, चॉप्ड जिंजर डालके सोते करें, उसमें स्लाइस डानियन डालके भून ले, फिर फ्राइड चिकन, सोल्ट, ब्रॉथ पाउडर, करें, कुरियंड लीव्स के साथ, दोस्तों क्या आप जानते हैं, अस्परागस में विटिमिन के की बहुत एक्सिलेंट सोर्स पाई जाती है, वो हमारी बॉडी के अंदर के बोन फॉर्मेशन के लिए और बोन को हेल्दी रखने के काम आती है, अच्छा, एक बात बताईए, बच्पन से हम सबको बताया गया है ना, कि ग्रीन वेजटेबल जादर से जादर खानी चाहिए, तो क्यो ना अगले सेग्मेंट में हम शेफ से डिमांद करें और रिक्वेस्ट करें कि वो हमें कुछ क्रीन वेजटेबल से रिलेटेबल ही इस डिश के बनाने के लिए हमारे बास जो आइटामे मैं बता दूंगा ये है बीन्स, स्नोपीस, फोक चोई, स्पेनिच, चाइनिस कैबेच, ब्रॉकली, असपेरिगास ये है इनके इसकी सॉस के लिए जो हलका सा जो टॉस करते है इसके लिए चाहिए है गालिक और ब्रॉ अब आज़ करेंगे पहले सबसे पहले वेजडेबल को वक में पानी डालके नोमली हाई फ्लेम से बॉइली करते है वेजडेबल को और ये जो आप टो एड़ बिट वीड़ सोल से वेसे कलर भी घ्रीन रहेगा और ये जो इसकंदर हलका सा इपसर अबसर तेस्ट रहे जोग अब वेल पूट सबसे पहले बीज़ डाल देंगे विकास इसने बीज़ को हम सबसे पहले पकाएंगे अफर दिस वीड़ अगे असपरगास ये थोड़ा सा हाई इसमें अब ब्रोकली और श्नोपीस अध अध एंड में हम डालेंगे ग्रीन लीफी वेजटेबल चैनीज कै इसको हलका सा हम इसको मिक्स करेंगे हो गया अब इसको हम स्ट्रेंज करेंगे और हम ठंडे पानी में डालेंगे ताकि इसका कोकिंग स्टॉप हो जाएगा इसमें अब हम इसी जो आइस वाटर है जो मैने जब इसमें बिलकुल चिल आइस वाटर में डाल रख ए ताकि इसका कुछ नेस और कलर रिमेंगे अब फ्लेम को बिलकुल हलका रखे जस्मेक इड़ लो फ्लेम इसमें जो चैनीज पूर के यूजली क्या होता है जब गालिक जो है ज्यादा सोते है इस अचेन नो एड लीतल विल इविटल बिल क hearings जारेंगे जालिक इस वेजटेबल के लिए सृटि गॉर्ली वि कंय이라 रिकश वेजटेबल के राख कि वाटर में गालीगार debates एक बार हाई फ्लेम में टोस करें एक बार हाई फ्लेम में हाए रिंगें हां अलका साथ वारा हग खुछी हाई करके फ़र्फार जच साहथ अब हम एंड में डालेंगे हलका सा सिस्मी ओय तो तील का ओय और कुकिंग वाइन जनरली चाइनीज में मोर तो कुकिंग ओयली यूज करते है कुकिंग वाइन इसको अलका सा और तोस करिए अब हो गए यह डिश कर यार अब होगा है यह डिश कर यह टायार है इसके लिए गानेश केले हलका सा जो ब्राउन गालिक है और भुटी जरूरी है इसके लेवर बहुत ही अचा है क्डिवा स्टेट जेड़ का लावा दिए बार जारी भी फिर्ट वर्टत प्रड़ प्रड़ कोष्ट प्यूस रिट्ट रिख टूसे लिए इस तुरू ज़ार इट्वा प्रड़ लेज वेल करिया उनल तुरूल को पुला इप इसे लिए अबतों नियुकर आदेन दिश्कुषा दिखत्स तो ऑजा था इस्वार्स? कता समय कर दो पाद टो, कर दिखत्स तो अधिमें भी दो टात्रिवाट्स, तो जगा झोड़ आपे दिग फूग जिए पर दिल ग डिव्लिव फूट्स पर यक्टीज कीज़िए घ्रीज आपकाइब पाल्च को इसके खाल भॉल्लिक आपका जणना आपने पकड़ा गई अगले अग्मीज़िक खाल गई आपने तो कि इसा खाल छुटक प्लिकेटिज़ एक जिसे घर का खाना होता है फिस दिन जए बखेंटें गज़िकिन आप टीन जो एक इसकी रूह है, जिस वेरी प्योर एंसेकर, एड वांट आ लॉट आ लॉट आ इस, सिम्पल, क्विक, ए बूरिफुर दशुप्र दशुप्र, वाह, क्या टीस्ट है, Stir fry summer vegetable बनाने के लिए, एक पान में salt, bean add करके पकाले, फिर उसमे अस्परागस, broccoli, beans, spinach टाल के स्टिर करे, उसके बाद, chilled water में डाल ले, अब low flame में एक पान में oil, garlic टाल के सौटे करे, उसमें blanched vegetables टाल के स्टिर करे, seasoning करे broth powder, salt के साथ, end में डाले sesame oil and cooking oil, garnish करे fried garlic के साथ, वाह, क्या टीस्ट है, आप में आपके सामने एक बनाने जा रहा हूं, वो बहुत ही सिंपल है, पर थोड़ा सा टेक्नीक जो है, वो फोलो करना बड़ेगा, तो, I'll tell you the, what the exact, the temperature of the oil, when you fry the beans and, at the what the temperature, you have to toss it. Let's heat the wok, then you add the oil. So, weepers, आप लोगों को याद हो को चाहले हम जब गर में जब खाना बनाते तरमें जो ग्रेवी जो भी है whatever we make the gravy and when the salt is getting high तो हम कम करने हम क्या कर सकते है तो इसका exact answer है जब ग्रेवी में जब नमक जादा होते है आप एक दो बना दीजे जो डो बना के दो थोड़ा हाद सा बना दीजे उसी डो को उसी ग्रेवी के अंदर डाल के कम से कम आदे घंड़ तक रखिए इसके बाद आप चेक करें आपका टेस्ट नमक जितना आपको चाहिए एक्जेक वही देगा जब तेल का हलका सा धुआ निकलने के बाद तेन यू एड़ा फ्रेंच बीन पाद मेक शूर इसी में काई पानी ना हो अब तेल हमारा गरमी है अब हम इसको स्टें कर देते हैं जस्टेंड आप इसके बाद नेक्स पुसिजर रहा अभी यह जो बीन से पूरे पकानी है तो वाट वाट वी दूट बाद आपका निया शाद दूधा के वान टर्वे इसी मेंगे हलाया सायर सन्साल्ट क्योंकि बीन जआले इसी की दियाफ मेंसौरी ज कर दकाने का थौड़ा तो इना यह था इसीले यह जाद जिए जग हं इसीले इसाथ आपट बांच टिजे, अब ये बींस यार है, अलागें बीक केने, दो पर हारी को इसी को पेंगे, भीच करो, अब जो इसमेगा, मेक शुरे लापने चाहि को साथियो, एक यार है, अब जुगाल। back up to the the cooking process just put a very less oil flame on very skabar the first I'm gonna get ginger and the garlic just add on equal quantity as I told you before also there are no need to saute for one and then again now add some chopped onions saute chop mushroom, we use the black mushroom in the hotel, you can use the butter mushroom in the house chili is very spicy saute for a while now you add we add the vegetable beans, we add the beans high flame and toss toss little bit more now we add it to the end first we add a little seasoning broth powder salt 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 and now we add a chili paste we add a chili paste normally we add sesame oil and the cooking wine now high flame now high flame we add a chili paste to make it more appeal color on top bell pepper, red and green pepper and some brown garlic here are the dishes ready for you wow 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 what taste is what taste is stir fry french beans stir fry french beans we add a chili paste now add sesame oil and cooking oil and add a chili paste on high flame stir fry french beans ready to garnish जिन्हों ने हमें इतनी टेस्टी और इतनी हिल्दी डिशेज इतनी अस्तानी से बनानी सिखाई तो अब इसी असान टेक्नीक को फॉलो करके घर पे ठ्राइ करिये रेसिपीज और हमें अपने फीट बैग भेजिये हमारा mail ID है वाक्यतेस्ट है अग्यम टॉट कॉम सब रेंज अगले एपिसोड में फिर होगी आपसे मुलाकात कछ डिफरेंट सेर अफ रेसिपीज के साब वाह क्या टेस्ट है वाह क्या टेस्ट है वाह क्या टेस्ट है आप देख रहे हैं टीडी भार्दी अठारसो संतावन जब आजाद हिंदुस्तान के सपने ने जन्म लिया आए जाने उन वीरों के बारे में जिन्होंने स्वतंतरता की निव रखकर इतिहास रच दिया ये है उस विरांगना की कहानी कहते हैं जिसे जासी की रानी बशपन बीता संग खेल क्रवान ढाल कटारी फिर राजा गंगा धर से व्याह कर आई महल बन के रानी हुआ राजा का निधन सोचा सबने रानी बन जाएगी दासी औसर देख बिटिश राज के फोजी पहुँचे द्वार जासी चंद्र तिलक माथे पर हाथों में तलवार साथ अपनी महिला से नाके किया जोड का हुआर उत्र दामोदर को कस लिया पीठ पर दिया परचे साहस का लड़ी साथ दिन भोके निडर नहीं तुंगी अपनी जासी लगाई सोड की ललकार आचना आने दी अपनी मिट्टे पर अंग्रेजों की कोशिश हुई नाका महिनों बाद अंग्रेज लोटे फिर से धावा बोला ग्वालियर में थी लक्ष्मी बाई फिर उठा युद्ध का शोला चारो और से घेरा दुश्मन ने घायल हुई राणी वीर गती को प्राप्त हुई वो नारी वो मरदानी वीरता की थी वो साक्षात मुरत थी स्वतंतुता की मशाल जलाई याद रहेगी हमेशा उनकी कहानी वो थी राणी लक्ष्मी बाई अठारो सो संताओन के जंग के किस्से आज भी हर भारतवासी के मन में जोश और उत्सा भर देते हैं ऐसे ही वीरों की प्राणादायक कहानिया लेकर हम फिर लौटेगी आजादी की अमरित कहानिया अपने बिजी डे को दीजिए इट परफिक्ट स्टार्ट यहां होगी आप से जुड़े तमाम मुद्दों परबाद दूरदर्शन का खास शो आ गया है आपके पास डीडी मॉनिंग शो खाई खाई जाए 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 फिरनी जैसे काली आखें जिसकी वो है क्रिश्न कली खोनी की बाते न जाने कोई सिधारों के फेरे में क्रिश्न कली क्रिश्न कली, क्रिश्न कली, क्रिश्न कली शब शिरो मनि फुल्न आत्मा करुनातागर ज्यानेश्वर मंगल कारी अंतर यामी तेज किदागर ज्यानेश्वर ज्यानेश्वर, संत ज्यानेश्वर, ज्यानेश्वर, ज्यानेश्वर कर दो कर दो कर दो कर दो सावरा मारी प्रीत निभाजो जी सावरा मीरा के प्रभु गिर्धर नागर बेरो पाहर लगा जो जी प्रीत निभाजो जी सावरा किती सुंदर रचना कैसी पुकार मीरा बाई की रचनाओं में अनेको रंगों से अनेक रसों में जब उनको एक रस रधान रस जिसको कहना चाहिए क्रश्न भक्ति बिल गई सोलहो कला संपून क्रश्न के अंदर कौन सा रंग नहीं था मीरा ने सारा अपनी रचनाओं में उनको उतार दिया इतना सुंदर करुना विश्वास प्रीत भक्ति सब रसों को उन्होंने अनेक रचनाओं में ऐसे ढंक से पिरोया है कि सारे पद जो हैं अमर हैं अमर रहेंगे कथक क्रश्न ये दोनों बहुत नजदीक हैं मीरा क्रश्न भक्त उनकी रचनाओं को देकर मैं क्यों नहीं लालायत होंगा मैंने देखा पढ़ा सुना मेरे मन में भी एक प्रणा जागरित हुई और फिर तो मैं मगन हो गया कुछ गाने देखें और कहते हैं कि समाज ने इतना विरोध किया मीरा का हर विरोध को सहती हुई कष्ट जेलते हुए भी कृष्ट से अलग नहीं हुई उनके उसमें ही लिफ्ट रही और वो सदा अपने एक तारा लिये हुए कुणगान कृष्ट का करती रही सोते जागते मीरा कृष्ट के ही ध्यान में रहती यहां तक कि सपने में भी उनको प्रभू दिखाई पड़े पिछकारी लिये हुए रंग खेलते हुए अब वो सोयम भी एक उसी हुली में एक पात्र बन गई और उनको लगा सारे रंग मीरा के ही उपर पड़ रहे हैं क्या सुरूप रहा होगा बाद में चौक के जागती हैं तो देखती हैं कि वहाँ पर कृष्ट नहीं है उदास होती हैं लेकिन उनके पती का पूरा सहयोग उनके भक्ती के लिए कृष्ट भक्ती के लिए उन्होंने बलके कभी भी वरोध नहीं किया मेरा का कहना था कि पुरुष तो केवले की ही है वो भगवान कृष्ट है और कोई नहीं पती की रूप में उन्होंने उनकी पूरी सेवा की और मेवार अचानक लड़ाई छिड़ी और मेवार हार गया बस्ती के तमाम लोग अंजानी रहों में चल दिये मीरा भी धीरे धीरे उनके कुछ प्रशंसक उनके साथ भजन गाते हुए द्वार का क्योर पहुँचे और उन्होंने कुछ दिन वहां भगवान की सेवा की मंदिर में रशनाई की और ऐसा कहा जाता है कि भगवान की मूर्थी में मीरा अचानक समा गई वहां उनका शरीर नहीं मिला कुछ नहीं मिला आज भी ये कहानी सभी कहते हैं इन्ही तमाम रशनाओं को देखकर मेरे मन में हुआ एक कलपना जागरित हुई और मैंने मीरा हरी रंगराची का एक चित्रन किया एक नुत्रनाथिका बनाई है पायो जी में तो रामरतन दन पायो सतकी नाओ खीवर्टिया सत्गुरु भवसागर तर आयो मीरा के प्रभु गिरधर नागर हरक हरक जस गायो पायो जी में तो रामरतन दन पायो पायो जी में तो रामरतन दन पायो कर दो रामरतन दन पायो भवसागर तो रामरतन दन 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 पायो हुआ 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 है हुआ हुआ है हुआ हुआ है हुआ हुआ है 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 माई हुआ है हुआ है हुआ है हुआ है हुआ हुआ है हुआ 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 है पुरब जणम रोबा पुरब जणम रोबा पुरब जणम रोबा परन्यारे दीनाना परन्यारे दीनाना परन्यारे दीनाना है पुरब जणम रोबा पुरब जब जबन पुरब जबन पुरब जब जब कर दो कर दो कर दो प्रित निभाजो जी थे छो मारा गुनरा सागर आगुन मारे मत जाजो जी प्रित निभाजो जी दासे थारे जनम जनम रे महारे आगण आजो जी प्रित निभाजो जी मीरारे प्रभु गिरिधर नगर बेड़ो पार लगाजो जी प्रित निभाजो जी स्वावड़ा प्रित निभाजो जी प्रित रखने सागर प्रित निभाजो जी कर दो लग्यादों कु़ फसी इसाल झाल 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 कर दो कर दो कर दो कर दो नुम झूिए झाल कर दो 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 करina कर दो करदा की अब मैं सरन तिहारी जी मुही राखो क्रिपाने धान अब मैं सरन तिहारी जी मुही राखो क्रिपाने धान मुही राखो क्रिपानिधान और अधम तारे बभु तेरे भाखत संत सुजान और अधम तारे बभु तेरे भाखत संत सुजान कुब जानेच भीलने तारे जाने सकन जहार मुही राखो क्रिपानिधान अब मैं सरण तिहारी जी मुही राखो क्रिपानिधान मुही राखो क्रिपानिधान कहां लग कहूं गेनत नहीं आवे ठक रहे बेद पुरा मीरा दाती सरण तिहारी सुनिये दोनों का मुही राखो क्रिपानी धान अब मैं सरण तिहारी दी मुही राखो क्रिपानी धान मुही राखो क्रिपानी धान मुही राखो क्रिपानी धान क्रिपानी तिता राखो तिह क्रिपानी थारे कमो क्रिपानी स्ट्राइब आटें जो है। खोरी खेलत गिर धारी खेलत गिर खेलत गिर खेलत खेलत गिर खेलत गिर धारी मुरली चंग बजत गिर खेलत गिर खेलत मुरली चंग बजत गिर खेलत संग जो मरते ब्रजनारी होरी खेलत गिर खेलत गिर खेलत स्ट भारी जो मुरली खेले चंदन केसर चिड़कत मोहन चंदन केसर चिड़कत मोहन अपने हाथ बिहारे भरी भरी मूठ गो लाल लाल जहूं देट जबन पर डारी धेट जबन पर डारी फोरी खेलत है गिरधारी छेल छबीले नवल कान संग श्यामा तान पियारी गावत चार घमार रागत गावत चार घमार अपने हाथ जबन पर बिहां जबन पर गावत भर्गश कर दो कर दो हावत चार दुबार राज तहां मैंने चल कर चारी बोरी खेलक है गिर धारी कर बोरी फारी खेल अराइस सेया है अरे साफ इसलोपिय को प्याहित कि अजय है अर्ड़ Creator अर्मुड़ का गिर अर्ड़ की फारी बोरी आख़ लाल कर दो कर दो कर दो प्यारे दर्सन दी जोवे तुम बिन रहोन जाए प्यारे दर्सन दी जोवे कर दो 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 जल बिन कमल, चंद बिन रजनी ऐसे तुम देख्या बिन सजनी आकुल व्याकुल फिरूरे दिन विरहकले जो खाई प्यारे दर्सन दी जो आई प्यारे दर्सन दी जो आई प्यारे दर्सन दी जो आई क्यों तर्सन दी जो आई क्यों तर्सन दी जो आई अंतर यामी आई मिलो किरपा कर स्वामी मीरा दाते जनम जनम की मीरा दाते जनम जनम की पड़े तम्हारे पाई प्यारे दर्सन दी जो आई प्यारे दर्सन दी जो आई प्यारे दर्सन दी जो आई कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कि अर्ग का अर्ग कि अर्ग कि इंक हुट्ट। कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो और कर सकते हैं झाल प्रूपराइ प्रूपर शुरिया झाल मेरे तो गिर धर गोपाल दूसरो न कोई मेरे तो संप प्रिकारो राण लाण फीजे अजाए प्रिके शॉजे प्रिकी और जाए प्रिकारो न के प्रॉक्ष्ण मेरे तो गिरधर गोपाले जाके सिर्मोर मोपुट मेरो पति सोई तात मात ध्राता बंधु अपनो नहीं कोई मेरे तो मेरे तो मेरे तो गिरधर गोपाले बिश्को याली ख्राणा बेजी बिश्को याली ख्राणा बेजी विश्को याली ख्राणा बेजी कि लिएको याली ख्राणा बेजी अपनो याली ओंडी कि दूल अपने एक ुफ प्राणा बेजी बिएको याली ख्राणा मेवाल की हार हुई बस्ती के लोग अन्जानी राहों पर चल दे दर्द की मारे बन बन डोलो वैद मिला नहीं कोई मीरा के प्रभु फिर मिटेगे मीरा के प्रभु फिर मिटेगे जद बैद समनी आओ मेरो दर्द न जाने कोई तेरी में को दर्द दिवाने मेरो दर्द न जाने को डर्द न जाने कोई दूखन लागे ने दूखन लागे ने जब से तुम बिछुडे प्रभु मोरे जब से तुम बिछुडे प्रभु मोरे कब हुना मायूचे दूखन लागे ने दूखन लागे ने कल नो परत पल हर्मग जोवत भई चमाती रहे मीरा के प्रभु कबरे में लोगे दूखन लागे ने दूखन लागे ने दूखन लागे ने दूखन लागे दूखन लागे ने दूखन लागे दूखन लागे दूखन लागे दूखन लागे दूखन लागे दूखन लागे कर दो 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 झालू झालू बुल हुआ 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 है हुआ हुआ है हुआ है आज लगी मैं तो यही जानती ब्रज में क्रिश्न पुरुष है एक ब्रज में रहके पुरुष रहे हो धन्य तम्हारों विवेक हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ हुआ है कर दो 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 मैं तो सांगरे रंग राची साजी सिंगार पांधी पग गुगरो दुख लाजी प्रजी नाची गई को मतिलै साधो के संगते भगती रूप भई साजी गाय गाय हरी के गुण निस दिन काल प्याल सुमाची मैं तो सांगरे रंग राची मैं तो सांगरे रंग राची कर दो कर दो सावरे रंगराची में तो सावरे रंगराची हरियो, हरियो, हरियो मेराची गिरधरन लाल सो भग तेर तेरी जाची हरियो, हरियो, हरियो हरियो, हरियो, हरियो है दियो, है दियो एल झाल कर दो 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 आप देख रहे हैं टीडी भारती नए जमाने की नई तस्वीर अब छट पर लगे टीवी आंटेना को कहो गुडबाई सदा के लिए समय के साथ बदलें आगे बढ़ें ले आएं आज ही तूर दर्शन का डीडी फ्री डिश इसमें हैं आपके पसंदीदा सौ से ज्यादा टीवी चैनल्स इसके अलाबा 51 एजुकेशनल याने पढ़ाई लिखाई वाले चैनल्स और 48 रेडियो चैनल्स और तो और सेट टॉप बॉक्स लगवाने के बाद कोई खर्चा नहीं बिलकुल नहीं डिजिटल क्रांती की ओर एक कदम और आपका डीडी फ्री डिश अजिटल क्रांती की ओर्चा नहीं प्रचा नहीं बिलकुल नहीं पड़ाई एक कुछ पर लिख भीशज़ प्रचांटा बिलकुल तो और छो चैनल्स झाल झाल काम जन्नक्त दीपुगना मदकरताम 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 तामिता दाहर लोला परिबागी जार्यों मुदा खाम जन्ना गार्या सानि पापनि भूमी मिनि बब बब बापनी बाम पनी सा निनि बब भूमी कि इस निपाप पापाप पनीपानी निमानी पामा पाम गमरे गमरे इसरी पापनी पाम पनी सानी एप ऊनीपाम निव निव पहू निव निव का बदिय्दी। मपनी भूमी मोपनी का इसे खिएंगी हमानन कर देहीं alot eMaster करने दो आदे अना वअन प। में नायाइग, मपनी किक ऑ्तान नीचाईय। कि नी तून्त कुछंत आ कि नी चाथ कुछं चारव कि जन्ता सनु ya जा फैस्टाव कि नीच प्रर्वात कुछं मिल्धास कुछंगे चारिपाओ मारीरी पोम भी साथ भामस भी बामस भी टार बामस भी बामस भी। तराउ CG भृकक तहुर मैं हमनिन कहा तराउ अजय हम जरे रिधा नलावे हम साथानीरिटीन प्तरम निवारे हुआCC प्तरम जुठी मैंं तराउ प्तरम च मतार आन कहा हम षॉ जरे खरी जरे ब चल्सक है इसे मारे तेर आर आरण कर दिसाए, इसे ओधे बंदूने !! मैदेसा, आरे बंदूने कर दो खेने कर दो चाहत intact इसन इफद्स निपार बबगणी है नप बबगणी संदी पनी बापका निजनी बहती, संदी रनी जमादी, संदी बापका गमादी, संदी बापके रुंमे, घ्लामादी नढगा रूम। कर दो कर दो दो कर दो कर दो कर दो कर दो, कर मतरण कर दो, कर दो कर दो बोला समय मिते, आती बेगा मेवाची देवी बोला समय मिते, आती बेगा मेवाची देवी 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 का माती देवी प्रोवा समय देए अती बेगा मेवची प्रोवा समय देए अती बेगा मेवची दूगे तद पीर्ची करुणियू सरे प्रोवा समय देए अती बेगा मेवची दूगे तद पीर्ची करुणियू देए अती बेगा मेवची प्रोवा समय देए अती बेगा मेवची दूगे तद पीर्ची करुणियू सरे अती बेगा मेवची आमारी देवी रोवा समय देगे दोक जनने नापई देगा नीदा सुड़कादा दोक जनने नापई देगे दाने नीदा सुड़कादा चीकाँजी देगारी देगा कि यान शीकाँजी देगा शीकाँजी देगारी देगारी देगे आम ईंचीकाँजी देगे जुल नहीर कामे चरुनितिया कामी जुल नहीर के मौना यंदाम आरमा मिनुमा कल दे ओमा यंदाम आरमा इनुमा तल दे ओमा समय के अथी वेग मेवचि आपकान कीर्ची करुमिंस वेशंग प्रेकामादे पेवी नोगा सांब यह जाव प्रिष्णूनी सुगरी कवमादे दिंपाः गोदे शाम कश्कुनी सुगरी कवमादे दिंपाः गोदे तेमाः पांधे स्थी नदी देवादे शाम कश्कुनी प्रिष्णूनी नितु बीना दुबीलों प्रेमनों कापाणें बनुम नारम विर्माल कापाणें बनुम नारम विर्माल करेविर्मि ओम समय दुबीलों काणें बनुम नारम तेर्ची कर्णिम् सक्थे संगत लेका मांचिंदे ओवा समय देवे जातें लेका मांचिंदे तेर्षपा कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो dal चूर बाटनरो कर दो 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 झाल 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 शंतिलां तवन शंतिलां तवन तेर शंतिलां तवन तेर शंतिलांदवन तेदे शंत आंडवन तेदे शंत आंडवन शेवडि पणिवों में शंत आंडवन शिवकुमरन शेवडि पणिवों में शंत आंडवन शिवकुमरन शेवडि पणिवों में शंत आंडवन कुंति कमला परुमा कुंति कमला परुमाल कुंति कमला परुमाल कुंति कमला परुमाल शिवकुमरन शेवडि पणिवों में शंत आंडवन बेशां बेशां वडि बेशां वडि बेशां लोल्डी देवाने लोल्डी देवाने लोल्डी दोरुमाल वायक मुरुगल बडिवेल वल्ली दैवाने लोलं का दुरुमन वायक मुरुगल कोलमयल वागन करुनान मान शेलं कोलमयल वागन करुनान मान शेलं कोलमयल वागन करुनान वाल शेलं कोलमयल वागन करुनान मान शेलं कोलमयल वागन करुनान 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 शेलं शेंदे आवें वड़ी वेंदें तद्द दनी लाप मपद दनी लाप मगरीगा मपद वड़ी वेंदें दनी लाप मपद दनी लाप मपद दनी लाप मपद वड़ी वेंदें दनी लाप मपद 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 वड़ी वेंद आजय को आप देख रहे हैं टीडी भार्दी अपने बिजी डे को दीजिए एक परफेक्ट स्टार्ट यहां होगी आप से जुड़े तमाम मुद्दों परबात दूर दर्शन का खाश शो आ गया है आपके पास डीडी मॉनिंग शो स्वाद और समपूर्णदा का उत्ता महसा कौन नहीं चाहता स्वादिश खाना बनाना कौन नहीं चाहता परफेक्ट कुकिंग करना वाँ क्या तेस्ट है कौन आइ या नहीं चाहता सवाद है आइ जयो शाइडे यह जयो शाइडे झाल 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 परंपरा की श्रिंखला की इस कड़ी में मैं आपका स्वागत करता हूँ इससे पहले की कड़ियों में हमने सीखा और जाना अश्टांगयोग मैसुर परंपरा का महत्व और सीक्विंस के आसनास और उनके बेनिफिट्स इस कड़ी में हम इश्रंखला को आगे बढ़ाएंगे इस कड़ी में मेरे साथ मेरे विद्यारती है अलिश्या नितेश और अंकुर इससे पिछली कड़ी में हमने सीखे फिनिशिंग सीक्वेंस के आसनास जो आप स्टनिंग सीक्वेंस पूरा करने के बाद ही करेंगे स्टनिंग सीक्वेंस हमारा नौ आसनास का है जिसमें है पदांगुष्णाश्णा, पदहस्थास्थास्थास्थास्थास्थास्थास्थास्थास्थास्थास्थास्थास्थास्थास्थास्थास्थास्थास्थास्थास्थास्थास्थास्थास्थास्थास्थास्थास्थास्थास्थास्थास्थास्थास्थास्थास्थास्था इसी कड़ी में हमने सीखा था back bending sequence, उर्द्व धनुरासन, उर्द्धनुरासन के बाद का विन्यासा चक्रासन, और उसके बाद पश्मोतनासन, जो spine-court को balance करता है, इसके बाद हम इस कड़ी में सीखेंगे उसके बाद के आसन, जो उस finishing sequence को आगे ले जाएंगे, जिनमें है सर सर्वांगासना, जिसे हम shoulder stand भी कहते हैं, फिर हलासना, करने पीडासना और उर्द्व पद्मासना, आएए शुरू करते हैं सर्वांगासना से, सर्वांगासना शुरू करने से पहले सीधे बेट जाएं, ये हमने खतम किया पश्मोतनासना, पश्मोतनासना खतम करने के बाद हम शुरू करते हैं विन्यासा सर्वांगासना में आने के लिए, तो आप अपने लेक्स को क्रॉस करें, इन्हेल करकर लिफ्ट करें, जम करें, एक्सेल करें, इन्हेल करकर उद्व मुखश्वानासना करें, एक्सेल में अध्व मुखश् इसके बाद धीरे से जम करकर बैठ जाएं इन जम बैक और जम थू के कुछ आसान तरीके हम बाद में जानेंगे इसके बाद यहां से हम शुरू करेंगे सरवांगासना सरवांगासना के लिए पहले आप सीधे लेट जाएं आप अपने कपड़ों को एड़्जस्ट भी कर सकते हैं ताकि वो आपके चेहरे पर ना गिरें यहां से पहले हम धिरे धिरे श्वास भगते हुए दोनों पाउं को उपर उठाएंगे फिर कमर को उपर उठाएंगे कमर पे हाथ रखिए कंदो को सीधा कीजिए और जितना उचा उठ सकते हैं यहां उठाईए उड्याना बंध और मूल बंध पर द्यान रखेंगे दस लंबे गहरे श्वास यहां बर पंजे आपके टोस पॉंटेट रहेंगे फेस रिलाक्स्ट आँखें रिलाक्स्ट इन्हेल और एक्सेल जैसा की आप देख रहे हैं यहां बोड़ी अपसाइड डाउन होती है दस लंबे गहरे श्वास के बाद हम करेंगे हलासना धीरे धीरे नवा विन्यासा करते हुए एक्सेल करकर धीरे से पाउं को जमीन में लख रहें हाथ जमीन पर बंध कर रखें घुटने सीधे पंजे तने हुए श्वास की गती मध्यम अपनी दोनों इन्हेल और एक्सेल को बैलेंस करना है यहां हम रुकेंगे आठ लंबे गहरे श्वास के लिए करना पीडा आस्म्य अपनी घुटनों से अपने तानों को बंध करें एडियों को साथ में रखें फेस यहां आपका रिलाक्स रहेगा जो लोग इडियों को क्लोज करकर अपने घुटनों को जमीन में लगा सकें वो लगाएं वरना सिर्फ अपने कानों तक गुटनों को लगा कर रखें अपनी कमर को पीछे की तरफ धगेलते रहें आसन की अभ्यास के दोरान आसन में हिले नहीं श्वास की गती मध्यम लंबे गहरे श्वास हांखे और फेस रिलाक्स रहेगा आठ लंबे गहरे श्वास के बाद यहां करेंगे उर्द्व पद्मासना यहां इन्हेल करकर हूपर आजाए फिर पद्मासना लगाए बैलन्स शोर्लस पर करकर हाथ घुटनों पार फेस रिलाक्स लंबे गहरे श्वास उड्याना और मूला बन पर ध्यान दे इसको कलने के पश्चाथ हाथों को कमर पर लगाए दीरे से नीचे आजाए तांगे खोलें पाओं धीरे से सीधे करें उसके बाद धीरे से घुटनों को बेंड करकर बैठ जाएं यह हमने जाना फिनिशिंग सीक्वेंस के आसन जिने हमने शुरू किया सरवंग आसना से फिर हल आसना करनपीड आसना और उसके बाद उर्द्वा पद्मा आसना आईए जानते हैं इनको करने के कुछ सरल्थ तरीके मेरे विद्याथियों के साथ। शुरूआत में हम अंकुर के साथ करेंगे पहले पश्यमोतानासना पाउं सीधे आगे आजाएं यहां पहले धीरे से दोनों पाउं को क्रॉस करें धीरे से हिप्स को लिफ्ट करें और हातों की बल आ जाएं धीरे धीरे वाग बाक करें फिर चत्रंग गडंड आसना ये क्रम जितना धीरे हो सके उतना धीरे करें बिगनस के लिए है फिर भुजंग आसन इन्हेल करते relaxed फिर एक्सेल करते हुए अधो मुखश्वान आसन अब यहां धीरे से आगे वॉक करकर बैठ जाएं पाउं सीधे करें थोड़ा और आगे हो जाएं और कमर के बल लेट जाएं अब हम पहले जानेंगे सर्वांगासन करने का सरल तरीका जो लोग पाउं को बिल्कुल उपर ना ले जा पाएं वो पाउं को 90 डिग्री तक ला सकते हैं इन्हेल करकर पाउं ले आएं 90 डिग्री तक कमर को जमीन में रखें फेस रिलाक्स रखें यहां कहने में हम 10 लंबे गहरे श्वास के लिए रुखते हैं मगर आप यहां कम से कम दो से तीन मिनट तक रुख सकते हैं पर दो से तीन मिनट पहले दिन ना करें धीरे धीरे सनय को बढ़ाएं शुरुवात करें 30 से 40 सेकंड या 10 लंबे घरे श्वास के साथ और धीरे धीरे हर बार हर अभ्यास के साथ अपने श्वास को बढ़ाते जाएं श्वास की संक्या को बढ़ाते रहें तो इनहेल और एक्सेल पर ध्यान दे मूल बंद पर ध्यान दे, उडियान बंद पर ध्यान दे ध्यान दे के वेट आपका back of the neck पर ना आए सारा वेट shoulders पर रहे जो लोग ठक जाएं hold करते हुए वो घुटने bend करकर एक बार पाउं को जमीन पर लगा सकते हैं अगर आप ठके नहीं हैं, उसी पोस को hold रखते हुए 90 डिग्री से ही आप हलासन में जाएंगे हाथों को पुष्ट करें, कमर को पीछे की तरफ धके लें और पाउं को हवा में ही रखें पाउं को जमीन में तभी लगाएं जब ये आपकी शम्ता हो आप हाथों को बाढ़ सकते हैं श्वास निरंतर रहेगी आसन अभ्यास में हम कभी अपनी ब्रीधिंग को रोकते नहीं है यहाँ भी जैसा मैंने कहा आठ लंबे घरे श्वास या आप इसको भी एक से डेड़ मिनट तक कर सकते हैं सर्वांग आसना उसके बाद हल आसना यह थारड रीजन के लिए बहुत ही उप्योगी हैं अब यहाँ से हम जाएंगे कारण पीड़ा आसन की तरफ तो अपने घुटनों को जो लोग कानू तक ना ला पाएं वो माथे पर टच करें घुटने बेंड रहेंगे एडियां जोड़ी रहेंगी अगर घुटने जोडने में आपको परिशानी हो तो घुटनों को खोल भी सकते हैं थोड़ा और बस यहाँ आप रुख सकते हैं जिन लोगों को हाथ बानने में दिक्कत हो वो हाथ कमर पर रख सकते हैं ताकि आगे की तरफ जुकाव कम रहे और आसन को सरलता से रोक सकें। लंबा गहरा श्वास निरंतर यहां भी फोकस करें कि सारा का सारा भार हमारे कंधों पर रहेगा। शोल्डर स्टन, प्लफ पोस, करनपीड आसन, इन सभी में हमारा वेट शोल्डर स्पर। यहां से हम जाएंगे फोर्थ पोस की तरफ जो की है उर्द्व पदमासन, उसके लिए आप यहीं से पाउं सीधे करें। और उनको जो लोग पदमासन ना कर सकें सिंपल क्रॉस लेक पोस कर सकते हैं। अगर बैलन्स कर सकें तो हाथ घुटनों पर कोहनिया मोड कर रखें। अगर कोहनिया सीधी कर सकते हैं तो कोशिश करें। पर अगर आप बैलन्स ना रख पाएं तो हाथों को कमर पर भी रख सकते हैं। घुटनों को ऊपर उठाएं। पाउं जुड़े रहेंगे। फेस रिलाक्स्ट। धीरे धीरे श्वास लेनी हैं और धीरे धीरे श्वास छोड़नी हैं। अब धीरे से घुटनों को फेस के तरफ ले आएं। हाथों को जमीन पर लगाएं। कमर को धीरे धीरे नीच लाएं। यहां आप अपने अब्डॉमिनल्स को यूज़ करें। पाउं को क्रॉस ही रखें। जमीन पर ले आएं। और धीरे से उठकर बैठ जाएं। यह था यह पहले चारासन जो फिनिशिंग सीक्वेंस में आते हैं। उनको करने का बहुती सडल तरीका। आये जानते हैं इनकी एक और आप्शन अलिशया के साथ। पशिमतानासन में बैठकर हाथ सीधे। दशा क्रॉस लेक करेंगे। एका दशा लिफ्ट अप करकर जम्प करेंगे। एक्सेल करेंगे। द्वा दशा। रयो दशा। इन्हेल। चत्तुर दशा। एक्सेल। पंच दशा, सप्ता, जम्प, sit down, straight legs, lie down, अश्टाव। इन्हेल करते हुए, पाउं उपर, हाथ कमर पर, सर्वांग आसना। ध्यान दें, जो लोग पंजो को पॉइंट कर सकते हैं, वो पॉइंट करें। एडियां हमेशा जुड़ी रहेंगी। घुटने जुड़े रहेंगे। हाथ कमर पर, face relaxed, breathing relaxed। पाउं को थोड़ा सा आगे ले आएं। और आगे, आगे। ताकि आपको आपके कंधों से पंजों तक की स्थिती, सीधी महसूस हो। आपका थाराइड और पराथाराइड रीजन, सर्वांग आसन, हालासन और इस finishing sequence के करने से अच्छा होता है। जितना भी बॉड़ी में imbalance आता है, वो balance में वापस आता है। इन आसनास को करने के बहुत सारे benefit है। आपके मन और चित दोनों शांत हो जाते हैं, बॉड़ी रिलाक्स हो जाती है। जो लोग शिशासन ना कर सकें, वो सर्वांग आसन से भी उतना ही लाप पाते हैं। हमारा पूरा endocrine system रिलाक्स हो जाता है। abdominal organs को massage मिलती है। Blood circulation पूरा का पूरा हमारे सर की तरफ flow करता है। एक बात का ध्यान रखें। महिलाएं अपने ladies holiday ये term हम यूज करते हैं अश्टांग मैसुर परंपरा में mensuration days के लिए। पहले चार दिनों में आप inversions ना करें। ये सिफ ladies students के लिए होता है। ये restriction दी गई है बहुत चीज़ों को ध्यान में रखते हुए। सो आप एस rule को follow करें। अब यहां से हम धीरे धीरे हलासना के दरफ जाएंगे। नवा एकसेल करते हुए धीरे से हलासना में। पंजे सीधे। हलासना में जो लोग पाउं पूरे सीधे ना कर सकें। जैसा की अंकुल ने दिखाया वो घुटने बेंड कर सकते हैं। माथे पर टच कर सकते हैं। या पाउं थोड़े से उपर जमेन में टचना करकर थोड़ा हवा में रख सकते हैं। या आप कोई टेबल या स्टूल सर के पीछे रख सकते हैं, जहां तक आपके पंजे आएं, और पंजो को टेबल या स्टूल पर रख सकते हैं, ताकि इस आसन में रखी गई, होल्ड आपके लिए थोड़ा कमफड़िबल रहे, ये बॉड़ी के लिए रेस्टिंग आसना कहला आते हैं, सांसो पर ध्यान रखे, इन्हेल और एक्सेल सेम रहेंगी, बैलन्स कीजिए, फेस पूरा का पूरा रिलाक्स्ट, हाथ त्रने हुए, हाथों में आपस में जुड़े हुए, कर्णपीडा आसन, यहां से दीरे दीरे घुटनों को जुकाएंगे, और घुटनों को कानों पल लगाएं, यह है कर्णपीडा आसन, यहां रखते हुए, आप बहुत ही सहज और सरल मेसूस करेंगे, पहले आप यहां से हाथ कमर पल दे आएं, और आप पाउं सीधे करें, और यहां से उर्द्व पदमासना में आ जाएं, जो लोग पदमासन ना कर सकें, वो क्रॉस लेग पॉजिशन यूज़ कर सकते हैं, जैसा अंकुर ने दिखाया, हाथ घुटनों पर, बैलन्स, परफेक्शन ना हो, तो हाथों को कमर पर रखें, इन सभी आसनाज में कम से कम आप दस से आठ से दस श्वास लें, सरवांग आसना में हमेशा सबसे ज़्यादा स्टे रखें, अब धीरे धीरे हाथों को जवीन पर दे आएं, अपने अब्डॉमिनल्स को यूज़ करते हुए, धीरे धीरे बाक को रिस्टिंग पोजिशन में ले आएं, जो लोग पदमासना ना रख पाएं, वो पाउँ खोल कर धीरे से उपर उठ सकते हैं, और उठकर बैठ सकते हैं, आएए जानते हैं आखरी तरीका, नितेश के साथ, पश्मोतानासना में बेढ़ जाएए, बिन्यासा शुरू होता है पश्मोतानासना से, दशा, क्रॉस्यो लेक्स, एका दशा, लिफ्ट अप, द्वा दशा, चत्वारी, जंबाट, एक्सेल, चत्रणंगडंडासना, त्रयो दशा, इन्हेल, अपवर डॉग, चत्तुर दशा, एक्सेल, डाउन डॉग, सप्ता, जंप, दीरे से, क्रॉस्लेक करके, बैठ जाएए, लाई डाउन ओन ये बाक, अपने पाउं जोड लीजे, अश्टाउं, इन्हेल करते हुए, सर्वांगासना में आएंगे, तोस पॉंटेड, हाथ कमर पर, ध्यान दीजे, शोल्डर, हिप्स, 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 हमारे एक स्ट्रेट लाइन में हो, सारा का सारा बैलेंस, शोल्डर पर रहता है, दस, लंबे, घरे, श्वास, उड्यान और मूल बंद पर ध्यान बनाए रखें, इन फिनिशिंग आसनास में, द्रिष्टी आपकी नाभी पर रहेगी, सांसों की गती, मध्यम, इन हेल्स और एक्सेल्स का बालन्स बनाए रखें, अब धीरे से एक्सेल करते हुए, हलासना, नवा, नवा विन्यासा, पंजों को खीच कर रखें, हातों को आपस में जोड लें, कोशिश करें, घुटने सीधे रहें, सीधे ना रख पाएं, तो थोड़ा सा बेंड कर लें, जैसा कि अंकुर और अलिश्या ने दिखाया, हलासना रखते हुए, द्रिष्टी नभी पर, कमर का किचाव, पीछे की और, कर्न पीडा आसन, अभी कानों को बन करेंगे, खुटनों को जुका कर, एडियां और पंजे मिले रहेंगे, पहले तीन आसन, जो कि सर्वांगासन, हालासन और कर्न पीडासन, तीनों में एडियां और पंजे जुड़े रहेंगे, अब उर्द्व पदमासन, करने के लिए, पहले हाथ कमर पल दे आए, पाउँ उपर सर्वांगासना से, अभी एड्जेस्ट करेंगे, पदमासना, पेस को रिलाक्स रखें, बॉड़ी सीधी, तनी हुई, अब आसन से भाहर आने के लिए, पहले घुटनों को अपने चैरे के तरफ जुखाएं, हाथों को जमीन पर ले आएं, और बाक को धीरे धीरे, जमीन के तरफ ले आएं, जो लोग पदमासना होल्ड कर सकते हैं, वो ऐसे ही रहें, अब धीरे से पाउँ को खोलें, और उठकर बेढ़ जाएं, यह हमने जाना फिनिशिंग सीक्वेंस, जिसकी शुरुवाथ पिछली कड़ी में हमने की, उर्द्वा दनुरासन से, उसके बाद चक्रासन, फिर पश्मोतानासन, और इस कड़ी में हमने सीखे, उसी सीक्वेंस को आगे बढ़ाते हुए, चार नई आसन, जो खिते सर्वांगासन, हलासन, करनपीडासन, और उर्द्वा पदमासन, यह फिनिशिंग सीक्वेंस के सभी आसन, हमारे अबढ़मिनल ओर्गन्स को रिलाक्स करते हैं, और एंडोक्रेन सिस्टम को बहुत अच्छा बनाते हैं, साथ ही साथ हमें थाराइट और पराथाराइट के लिए यह इंप्रूवमेंट देते हैं, बॉड़ी में आया कोई भी इंबालेंस जो थाराइट रीजिन के वजए से होता है, उसको एक कंट्रोल करते हैं, करता हैं, झाल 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 अपने बिजी डे को दीजिए एक परफेक्ट स्टार्ट यहां होगी आप से जुड़े तमाम मुद्दों परबात दूर दर्शन का खास शो आ गया है आपके पास दीडी मॉनिंग शो मैं आपको आगा किये देता हूँ अगर आपको आगा किये देता हूँ अगर आप गोश भारा के मामले में दखल अंदाजी करेंगे तो आपको बहुत महँगा परेगा पानुबाभू मानते है कि बितिस्स्मराज का विधान विधाता की देन है अगर ऐसा है तो मुझे विधाता से प्राथना है कि ऐसे अमराज कि इननाष्ट होने का श्राब ते अजिए बिनोई, किसी चीज की कमे हो तो उसे भोज ही निकालता है और जब मिल जाता है तो चान से प्यार करता है निंदा बाहर से बैठ कर की जाती है लिकिन निर्ने लिने के लिए भीतर बैठना पड़ता है और सिर्फ घटना हो जाने से उसका दोश निर्धारिक नहीं किया जा सकता उस इंडिया का नामों ने शान को मिठा देंगे अब कोई भी मंदिर, किला या मजडित का निर्मान नहीं हो सकता आस्था का मुल्य प्राणों से अधिक होता है लुटेरे हमारी सायता कीजिए धर्म परिवतन करने के लिए भिवश किया जा रहा है अब समय आ गया है इन पश्मों को खदेड़ भगाने का अब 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 अर्याच्यानीी प्रहुंट थायो ठायो थाप प्रहुंटीजी कि अधित अधित ओर है यह कि अधित रहुए रहां अधितली और हैं आपका देडनेस थे ब्लंडे़ काफिट्टब डिन अधितली कि नहीं बोले हैं आपक अधितलं श्यूस देपल्ड, बादेशोर, चुछ्ट, जएष्ट, तक्षानस, तक्षानस, जश्टोर, घर अज़गे तक्षाने अज़ मुनु की अउन्या मुनुमतरे कि लिजए। यजए व्य हाइस्ट उन्याम इट्राइब में ग्राइस, इक्रण्ट खर्या टाहिस्स, व्याइस। and best of all, a people whose thoughts and heritage go back a few thousand years. Join us on an enthralling journey. I am travelling again across the whole of India to bring you Spectacular India. This is one of the greatest true stories of the world. It is also a story about one of the most powerful personalities in all history. Guru Padma Sambhava, with his magic and his flamboyant ritual dances, dominated the roof of the world in his time in the 8th century. Indeed, this story is about one of the great miracles in human history when Guru Padma Sambhava, in the power and majesty of his mission, travelled across the highest mountains. He travelled over 2,000 kilometers of inhospitable high-altitude desert to spread the message of the Buddha. These are regions where oxygen is scarce in the thin air and often it is difficult to breathe. Mountains reach for the skies and even the hundreds of passes he would have had to cross are often higher than 15,000 feet. The great Guru not only crossed these lofty mountains and barren stretches of icy desert, he transformed the people across these lands. Owing to him, the men and women here remain buddhist till today. Guru Padma Sambhava, he is popular known as, and also in Tibetan people call him as a Guru Rinpoche. It was he who has systematically established Buddhism in Tibet. And he along with Professor Shantrakshita founded the first monastic system in Tibet. Samya Monastery was built. So therefore, in one way, Tibetans truly treat him as a second Buddha. Reason being, it is he who has taught them Buddhism. He is the person who is supposed to have come to Ladakh and subdued the demons which this area abounded in and introduced, preached Buddhism. And even now there are many places where he is said to have meditated and given religious discourses. And as you might know, the famous Hemis Monastery of Ladakh, he is the patron priest of that monastery, ancient monastery. It was the 8th century. Shantrakshita of the Nalanda University was in Lhasa in Tibet. He had been invited to teach Buddhism. There Shantrakshita founded the first monastery of Tibet. It was called Samei and was based upon the Odantpuri Mahavihara in Vihar. However, Shantrakshita found that the people of Tibet were not converting to Buddhism. They remained afraid of the evil spirits which they feared inhabited the mountain passes and the winds. They prayed to these evil spirits to appease them and would not convert to Buddhism. Shantrakshita asked the king to invite Guru Padma Sambhava to come to Tibet. He felt that he was the one Buddhist teacher who could establish Buddhism in the mountainous regions. Guru Padma Sambhava was also of the Nalanda University. At this time, he was teaching in Kashmir. It was at sites like Parihaspura in Kashmir that Vajrayaan Buddhism or Tantric Buddhism had developed to its fullest heights. It was this advanced form of Vajrayaan Buddhism that the great Guru brought from Kashmir to Ladakh, Spiti, Kinoor and Tibet. He was an excellent advocate. They had created this temple to visit the temple in the night they would declare to be a temple to a temple with a temple to worship to the temple with a temple and to worship to the temple with a temple with a temple and another that had told them that this temple is not a temple for the temple and a temple that sincerest हैं हमरे हिंदुस्तान में एक तंक्तिरिक का गृति सत्वा है अचार्या पत्मा संभावा उसको यहां न्युक्ता करना पड़ेगा लाना पड़ेगा We are at Zojila Pass at 11,400 feet altitude. At this height the oxygen becomes less in the air and we have to rest for some time to let the body acclimatize to it. It is through here that the great Guru Padma Sambhav took Buddhism from Kashmir to Ladakh, Lahol Spiti, Kinore and to Tibet. This road was on an ancient route. It was an archery which came down from the great silk route between Asia and Europe. Goods from Maharashtra and Kerala came up to Swinagar through here. We are at Fothula Pass at 13,479 feet altitude between Kargil and Leh. The great Guru would have swept right across this mountainous region taking Buddhism everywhere. Guru Padma Sambhav was known to be a great master of Tantric Buddhism. He used the greater magic of his Tantras to subdue the feared demons. He made them defenders of the Buddhist faith. It is believed that when he was consecrating the monastery at Same, he rose into the air to dance the sacred chham. Where his shadow fell, the ground became sacred and that became the boundary of the monastery. Till today the chham is practiced everywhere across the Himalayan region to keep the land pure and for Buddhism to prosper. Guru Rinpoche Ji, we call Sangha Singh Nispa, the second Buddha. Wherever there are bad people, we think that if Guru Rinpoche Ji's mantra, He is supposed to have come into this region when Nadakh was still under the very strong influence of Bonn. Which as you might know spirit is a religion which is close to shamanism. Where we worship the spirits which live in the mountains, spirits which dwell in forests, in lakes. And he introduced this more scientific and more humane religion of Buddhism. He preached that. And of course he met up with very stiff resistance from many sources. But he must have been an outstanding character, must have been a very strong character to have persisted. And we tend to imagine that he must have been of Pathan's stock to really take on all these massive problems and overcome them. That would be, I think that would be in true keeping with Pathan's spirit. So his main contribution is, he has successfully, he has persuaded, I think Naki Prabhali convinced, those Buddhist, those born masters to follow or to understand or to make them practice Buddhism. The Tak Thok cave monastery is about 55 km south east of Leh. It belongs to the Ningma sect of Buddhists and is believed to have been founded by the great guru Padma Sambhav himself. In his journeys through Ladakh, the great guru is believed to have meditated in the cave here. The monastery is deeply revered on that account. They have been a few days in Tuk Thok Ghonpa and the water from there. The water from our own, which we call the Guru, the Guru. Today there is water from there. If you go and touch the wall, then there is water from there. They have been a lot of water for our world, for the world, for the world, and for every part of the world. They have done a lot of water for the world. Today, when we are enemies, we say, make a statue of Guru Rinpoche, or make a statue of Guru Rinpoche, or make a statue of Guru Rinpoche, make a statue of Guru Rinpoche. They will be destroyed by themselves. The painting inside is fine. In temples right across Ladakh, there are images of Guru Padma Sambhav. He is the beloved second Buddha of the people. And everybody try to associate, most of the ancient monasteries or caves, whatever, try to associate with Padma Sambhav. Especially those yogis, they try to identify, and they feel privileged to go to those caves and meditate there, because it is blessed by the Padma Sambhav. So, the whole Himalaya is dotted with Padma Sambhav's memories, his footprints, his caves, old ancient temples, but historically, it is very difficult to prove it. But in tradition, or the folk tales, it is very, very much popular there. In the monastic centers of Kashmir, there was great emphasis on meditation in Buddhist practice. In the 4th century, Maitriyanatha and his followers, Asanga and Vasubandho, developed the Yogacharya school of thought. They believed that the most effective method for the attainment of the truth was through meditation or yoga. Yoga means to become one with the eternal. Mandalas were conceived for the progressive movement towards enlightenment, or the state of Buddha-hood. The Buddha is in the center of the mandala, and around him are deities representing different qualities of Him. These deities symbolize different stages in the process of the realizing of the truth. Vajrayana Buddhism, also called Mantrayana or Tantrayana, was based upon earlier Buddhist texts and philosophy. However, in earlier thought, Nirvana was possible only through many lifetimes of effort. The Vajrayana offered the possibility of Nirvana within a single lifetime. The Vajra, from which this school takes its name, stands for both the clarity of a diamond and the striking nature of a thunderbolt. The Vajra also stands for the moment of illumination, which comes upon the seeker like a clap of thunder. The Vajrayana Buddhism further developed into the Vajrayana or Tantric Buddhism, there they tried to put these philosophical aspects of the Four Noble Truths, Eightfold Path, impermanence, how to realize and put into the practice. Ultimately, Buddhism is not an academic exercise. It is for the practice. Unless until you put into the practice, unless until you realize them, and after realizing the experience in that, that is the thing in which Tantrika or Vajrayana Buddhism put stress over that. So how to realize this truth now? The complex rituals, mantras or chants, and mudras or hand movements of Vajrayana Buddhism were codified in the form of Tantras. Tantra literally means to carry on knowledge. From the 8th and 9th century till around the 12th century, the system of Yoga Tantra was predominant in Eastern India and Kashmir. From here, it spread to Nepal, Tibet, Korea, Japan and Indonesia. The Himalayan and Trans-Himalayan regions continue the rich legacy of the great Buddhist universities. This philosophic belief of the oneness of the whole of creation and the search for enlightenment continues in the mountains till today. Stories surrounding the life of Padmasambhava parallel those of Gautama Buddha. Like the Buddha, his birth was miraculous. Like him, he was brought up as a prince in the court of his father. Also like Siddhartha, Padmasambhava's father forbade him from seeking a religious life. Padmasambhava's battle with evil spirits in Tibet echoes the original Buddha's battle against Mara. Mara is the personification of the confusions and doubts in our minds. This is the evil which keeps us away from true knowledge. It is the same confusions in the minds of the Tibetans then, which are popularly known as evil spirits. Himalayan Buddhists believe that Padmasambhava appeared as an eight-year-old child in a lotus blossom floating in Lake Dhanakosha in the kingdom of Udayana. References have been found in literature to an Udayana in the Swat valley near Kashmir, and another Udayana in Bihar. We do not know which one he came from. Nalanda, where he studied, was in Bihar in eastern India. His special nature was recognized by the local king, who married him to one of his daughters, Mandarava. She developed into an advanced practitioner of Tantric Buddhism. Yeset Sogyal was his other great consort later in Tibet. She also became a highly developed practitioner of the Tantras. The main source of knowledge about the life of Guru Padmasambhava is a book which is supposed to have been written by his Tibetan consort, Yeset Sogyal. It was lost to the world and was mystically rediscovered in 1346. Stories about the life of Padmasambhava are not agreed about the length of time he spent in Tibet. Some say he was there for six months. Others say 50 years. We do know that eventually he decided to leave. It is also known that he spent time in many other regions, including Ladakh, Lahol, Spiti, Bhutan, Nepal and Arunachal Pradesh. It is said that he flew to Bhutan on the back of his favorite consort, Yeset Sogyal. He had transformed her into a flying tigress to carry him there. I think in all legends, saints, they tend to fly from one place to the other on some sort of magic carpets. But I think that could perhaps be due to the fact that in some point of time they would be in Ladakh, in another point of time, as you said, they would be in Arunachal Pradesh, at another time they would be somewhere on the eastern borders of Tibet. And since the areas are so vast and so incredibly, unimaginably far away, that the locals of that time, they would naturally assume that he must have been flying from one place to the other, which I think was not just flying, it was a question of perseverance and, you know, just constant plodding away along the beaten trails. He must have been a totally outstanding man to have left an imprint on in these regions, twelve hundred years, thirteen hundred years down the line, still as much alive today, and still as much amidst us today as he was. In those days, you know, teachings were largely carried out through the oral traditions, you know, and sometimes they write it, and then when they put it into writing, these texts are being hidden into the caves or somewhere in the rocks, sometimes on the tree hollows. So this is kept because the teaching was so subtle, at the time the people of the Tibet was not able to understand that. So in coming future, coming days, you know, any able person will come, he will dig out or trace out these texts, you know, that are made available to the common people. This is called the Thirma tradition. Patma Sambhavajji said that when you can see a photo or a murti, actually, he had to have a place in Vastap, but he is also in a place of a king. And so, that is why the king of Tibet is in a respect and image of the king and the king of the followers. So, that is why Acharya Padma Sambhav is a king, the king of the king's shape, and he has to be seen as a king and king. It is why I didn't do that. अच्यार या पत्मासंभवा को ना मननने वाले लड़क में सब्सक्राइब कोई नहीं होगा। अच्यार पत्मासंभवा कोई नहीं होगा। तब भी गुरू पत्मासंभवा को तो सब लोग मननने है। There are many books which Guru Padma Sambhava is believed to have written. Some of these were held secretly by the Tibetan rulers immediately after they were written. The intention was to make them public later. In the writings of Guru Padma Sambhava it is very clear that he was a revolutionary. He was well versed in traditional Buddhist practices. However, he was a visionary thinker and had very little patience with dull and tedious rituals. He spoke from his own personal experience of the truth. This was truly in the deepest Indian tradition of thought. In Indic philosophy, the written word is considered dead. The truth has to be heard from a Guru. Knowledge has to be experiential, rooted in one's own personal self. In other words, the truth may always remain the same, but it has to be relived by each person. Padma Sambhava's obvious, very personal experience of the truth would have been the reason for his success. That is why he would have earned the title of the great Guru, Guru Rinpoche. Of the great Harry ajud is champs. आप देख रहे हैं टीडी भारती आप देख रहे हैं टीडी भारती आप सब का रंगोली में स्वागत करती हूँ आप सब का स्वागत करती हूँ सुर और संगीत से सजी खास रंगोली में तो चलिए शुरुआत करते हैं इस रोमैंटिक गाने के साथ हिंदी सिनमा में इन्ही रंगों को म्यूजिक में भी पिरोया गया है रंगोली हर रावी बार सुबा आट बजे डीडी नाश्नल पर पिरनी जैसे काली आखे जिसकी वो है क्रिश्न कली होनी की बाते न जाने कोई सितारों के फेरे में क्रिश्न कली क्रिश्न कली क्रिश्न कली क्रिश्न कली अठारो सो संतावन जब आजाद हिंदुस्तान के सपने ने जन लिया आए जाने उन वीरों के बारे में जिन्होंने सुतंतरता की निव रख कर इठास रश्ति आओ सुनाएं आपको बेगम हजरत महल की कहानी कहलाती थी वो शाने अवध, थी वो रानी स्वाभिमादी जब दिया अंग्रेजों ने लालच और हुआ नवाब का देश निकाला हारनमानी बेगम ने और ले आई खरांती का उजाला अपने पुत्र को बिठाया गदी पर अब थी वगावत की बारी जोकी नहीं अंग्रेजों के साब में और बन गई वो ग्रांती कारी लड़ती रही निडर, रखा अपनी मात्र भूमी को सुरक्षित आत्म सम्मान के बल पर किया लाखो सिपाहियों को प्रमित पूद पड़ी आलंबाग के जंगे मैदान में हुई अंग्रेजों की सभी कोशिशें बेकार लेकिन जब बढ़ी कैसर बाग की ओर हार गई जंग, हुई छल की शिकार कबजा कर बिटिश राज ने दिया दंड मुक्ती का दिलासा ठुक्राद या प्रस्ताव बेगम में पहचान गई थी अंग्रेशों का जासा घुलामी को किया ना मंजूर आत्म सम्मान नहीं था कवाना और साथ लेकर अपनी सेना को जो भो गई वो नेपाल को रवाता कमीना ने दी अपनी सेनिकों की देखपाल में और लगा दि हपनी दौलत और संपत्ति देश और अपनी प्रजा की सवार्थ सुनवा करने में कभी न हुई उन्हें कोई आपता नेपाल में देहनत्याक कर बन गई वो अधिन्दुस्तानी शान की मिसाल, बेगम हजरत महल छोड़ गई वो एक अमिठ चाप और जला गई इस्तरी सहास की मशाप अठारो सौ संतावन के जंग के किस्से, आज भी हर भारतवासी के मन में जोश और उत्सा भर देते हैं ऐसे ही वीरो की परणादाय कहानिया लेकर हम फिर लोटेंगे आजादी की अमरित कहानिया, सूचना एवं परसारंग मंत्राले और नेट्फिक्स द्वारा प्रस्तुत मैं आपको आगा किये देता हूँ, अगर आप गोश भारा के मामले में दखल अंदाजी करेंगे, तो आपको बहुत महँगा परेगा पानु बाबु मानते हैं कि बिटिस सामराज का विधान, विधाता की देन है अगर अगर ऐसा है, तो मुझे विधाता से प्राथना है कि ऐसे सामराज कि इनष्ठोने का शराब दे सामारा बिनोई, किसी चीज की कमे हो तो उसे भूज ही निकालता है और जब मिल जाता है तो जान से प्यार करता है निन्दा बाहर से बैठकर की जाता है लेकिन निर्णे लेने के लिए भीतर बैठना पड़ता है और सिर्फ घटना हो जाने से उसका दोष निर्धारिक नहीं किया जा सकता है ट्रेडिंग करना तो चाहते हैं पर नहीं पता कैसे करें शुरुवार बैंकिंग से लेकर कॉमोडिटी ता ग्रामीर सरकारी युजनाव से लेकर सबसीडी ता इन तमाम जानकारियों पर देखिए हमारा प्रोग्राम डिजिटल किसान हर रविवार शाम साथ बजे और पुनह प्रसारन मंगलवार शाम चार बजे सिर्फ दुरदर्शन किसान पर ग्राम जानकारियों नमस्कार कहते हैं जिस तरह स्वार विग्यान और फिजिक्स का चोली दामन का साथ है उसी तरह ताल और मैट्स का भी साथ है लेकिन साधरन रूप से छात्र फिजिक्स और मैट्स से कतराते है जबकि संगीत के स्वार और ताल सभी को अकर्शित करते हैं आज के यूग के शायद सबसे अकर्शक कलाकर है तबले के जादू गर उस्ताद जाकीर हुसेन जाकीर हुसे है जार सबसे पकरते है तुम्र जाद लड़ से लुग का जार के जाद है कर दो कर दो दो जो कर दो कर दो कर दो स्वर और ताल के अलग-अलग प्रयोक की पधतियों की आधर पर ही गायन वदन की अलग-अलग शैलियों का विकास होता आया है। ग्वालियर घराने में खयाल का रूप ही शायद कुछ ऐसे ही निख्रा होगा। ग्वालियर घराने की गायकी ख्याल के दायरे में सबसे महत्तुपून मानी गई। यह तो सब लोगों को मालूम है कि आमराग गाय जाते हैं, ले फास्ट रहती हैं, जैसे कि अजकल हम लोग विलंबित बोलते हैं, वो विलंबित नहीं है। आप अगर रहमत खासाब के रेकॉर्ड्स अविलेबल हैं, जो कि अद्दु खासाब के पुत्र थे। उन्होंने तो जो तिलवडा हम या तो जुम्रा गाते हैं, इतना फास्ट है। यह विलंबित था उस समय, आलाब बहुत कम था। एकदम से वो बस साला गया और शुरू। ऐसे ही करके एकदम शुरू करेंगे। बाद में शब्द लेके गाएंगे। उसके आलाब होते थे। यह एक स्टाइल था। बाद में इसमें कुछ टपप कांग बहुत कुछ है। तो बहुत से टपप हमारे इसमें गाया जाते हैं। तो नेचरली टपप ख्याल उसमें गाया जाता है। यह सब टपप कांग है। ऐसे बहुत से ख्याल हमारे इसमें गाया जाते है। अगर हम ले जादा लेगे। तो अपने आप ठहरा उसमें कम हो गई। क्योंकि आपको तो सम पराने का है। तो जितना छोटा हो जाएगा आवरतन उतना हमको आलाप भी छोटा ही करना पड़ेगा। और इसलिए जादा ऐसा चायन वगरे जो बोलते हैं। वह इसमें जादा तक तर नहीं दिखाए देती है। फिर भी कुछ लोगों ने जरूर इसमें कुछ बदलाव जो लाया है। जैसी कि मैं पंडित आरोलकर जी का एक दो बार सुना था। इतनी शांती से आलाप वो करते थे। लाइफास्ट रखा था। दो दो तीन तीन आवरतन तक उनका एक आलाप चलता था। क्योंकि एकनाथ पंडित जी वगर ये लोग बीन भी बजाते थे। दोनों का एक्जम्पल में कि ये बीन अंग कैसा था। और फास्ट ले में भी कैसा चैन ला सकते हैं। पेरा पेरा ना जा बीरन जा। ये आठों अंग की गायकी थी जिसको अस्टांग गायकी के नाम से जाना गया। और यह कहते हैं कि अस्टांग गायकी ख्याल गायकी के बारे में ही कहीं जाती है। दुपत गायकी के लिए अश्टांग गायकी का उप्योग नहीं होता है आठ अंगों की गायकी है जिसका पहला अंग था बंदिश नायकी जिसका मतलब यह है कि बंदिश एक अलाकार उसी तरह से गाय जिस तरह से गुरू या कंपोजर ने उस बंदिश को बनाया है, रचा है. दूसरा अंग है बंदिश को अदा करने की कला, कि हम बंदिश को किस तरह से गाएं, किस तरह से पेश करें, बिना बंदिश को बिगाड़े हुए, जिसको हम कहते हैं अदायगी, तो अदायगी एक बहुत महत्वपून अंग है बंदिश का. तूसरा अंग है विस्तार. विस्तार का मतलब है इलैबोरेशन. यह एक बहुत ही काइदे से होना चाहिए, एक दरज़े से दूसरे दरज़े आना है, जैसे इमारत बनाई जाती है. हम एक नीव से दिवारे बनाते हैं, दिवारे से सीलिंग बनाते हैं, सीलिंग पहले नहीं बना सकते हैं, सीलिंग के बाद दिवार नहीं बनती है. तो विस्तार बहुत ही systematic, बहुत ही और बहुत वजंदार काइदे का होना चाहिए. मा भों हम एरा नएग ए ал यस रडना ए आयन Max चौथा अंग है बहलावा बहलावा एक बहुत ही एक सुन्दर एक अंग है जो ग्वालियर में दिखाई जाता है और जैसे मैंने कहा था कि हरानों में कुछ चीजे फोकस हो जाती है तो ग्वालियर की जो एक पहचान बनी है बहलावी की गाई की यह उसकी पहचान बन गई है बहलावा माने क्या तो हमें भाषा में मिलता है कि बहलावा यानि बहलाना तो यह जो है जैसे बुपाली का ही अगर उधान ले जाए सार पगर गर और यो में मेरे ठाल है दसा गर रिय creat. मेरे रो मेरे रिसा सदी घर है ये जो सुरूंग को लड़ प्यार से बहलाते हैं। किसी छोटे बच्चे को गोद मे लिया, निया उसको खुष रखा। तो ये जो है, बंदिश को स्वरूंग को उनको बहलाना, निया उनको खुष रखना और उसके साथ-सात एक आनन्द उसका निर्माण करना। इसमें लएक के साथ जो एक सुरावट हम कंपोस्ट की जैसे की किया है और मद्ध और तार इसमें सब में जाता है फिर से कुदा दिया दिन येंग अधिये है ईद के से कुदा आघा दिय को घडि के जोड़ बीडिये मिवड़ जानस द। पांचों आंग है बोल बाट कि बोल को छंदों में किस तरह से बाटना है किस बोल को किस छंद में रखना है ये एक बहुत गायकी की महत्तुपूर बात है संदर से इकलिया मेराज़ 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 पोल तान, ताने हम एक साधारण रूप से आकार में या किसी उचारण से लेते हैं, इकार में, उकार में, आकार में, ज्यादा तर आकार में, लेकिन बोल की ताने भी होती हैं. साधवा आंग है लेकारी, तो लेको समझना और लेको निभाना एक बहुत ही इंपोर्टेंट और बहुत ही महत्वपून बात है. तान है बड़ा खुबसूरत अंग हमारी गायकी का, जिसमें हम आकार की और इकार की, उकार की, सब ही वाविल्स की ताने लेते हैं, आकार तान के लिए सबसे जरूरी महत्वपून है, और महत्वपून है उससे भी ज़्यादा दाना, दाने की सफाई और दाने की एकता, एक सा दाना, बिसाल दी जाती है, परल नेकलिक्स की तरह से, परल असली परल नहीं, कॉस्ट्यूम परल, जो बिलकुल एक सा होता है, तो दाना, तान में एक बहुत महत्वपून बात है, और तान एक बड़ी खुब्सूरत क्रिया बन गई है आजकल तो बिना तान के गाने का कोई महत्वे नहीं रह जाता और ताने किसम किसम की होती है ले में बंदी हुई, वजनदार तानों में गमक का हिस्सा भी लाया जाता है बहलावे का हिस्सा भी लाया जाता है, तो ये एक बहुत अच्छी क्रिया है, बहुत खुबसुरूट क्रिया है गायकी को सजाने के लिए. सीधी तान, सपैट तान जिसको बोलते हैं, और खास करके अवरोही तान ज्यादा बुदे लगता है, यानि उपर से नीचे आने का, ये ज्यादा होता है, क्योंकि वज़न आता है और बाद में मुखड़ा मिलता है, ये भी एक वज़न हो सकती उसकी, एक दम से एक जटका दे की बानी जाती है, बहुत वज़न दार, और मैं कहूंगा बहुत विशाल गायकी, इसकी विशालता के कारण ही ही, ग्वालियर गायकी के अनेकों रंग और रूप बन गए हैं, दो तीन प्रवाः अमेरे ग्वालियर में डिखाई देते हैं, एक तो पंडीजी, कृष्णरो पंडीजी, और उनके शिश्या और उनके उनके पास जो जो सिखे हैं, उनका एक जरा टपक अंग का ज्यादा उसमें अंग ज्यादा मिलता है, लेकिन महाराष्टा में जो आई थी गायकी, बालकुष्ण बहाजी के तरब से, उसमें वो टपक अंग मुझे कम लगता है, ल और भी एक जैसे मैंने बताया कि रामकुष्ण बहाँ वजेजी, जो एकदम असल ग्वालेरी थे, लेकिन उनों ने भी एक अपने ढंक से अलग गायकी बनाए, ये दोनों से अलग लगती मुझे, तो फिर भी आगर, फिर भी ग्वालेर क्यों बोलने का इनको, इनका एक त बंदिशे, राग शोरूप, बाद में लय जो लिया है, वो भी उगालेर की है, और उनका गाना सुनने के बाद आइसा तो आप नहीं बोल सकती कि ये जैपूर है ये आगरा है, ओमकरना जी का सुनिये या तो पलुशकर जी का, वो उगालेर का जो जो भी हम देखते है, वो कि पिनाकरा पत्रदंजी, मेरे गुरुजी, मेरे गुरुजी भी दो तीन घराना सिखे थे, फिर भी जो ग्वालेर गाते थे तो पता चलता था कि अच्छा ये ग्वालेर का ही है, क्योंकि उसमें जो सपाट तान, लाए के साथ उसको जो रखने का है, और टपा का अंग, वगर ये जो आना चाहिए, वो सब बहलावा, वो उसमें आता था, वो जहाँ जहाँ है, मेरे कहल सी ग्वालेर होना उसको बोलना चाहिए. मैं जैसे मिसाल दूँगा, पंडित उमकार नाथ की गाय की, पंडित वनायक राव पतवर्धन की गाय की, पंडित नरायन रोव्यास की गाय की, पंडित दीवी पल उसकर की गाय की, पंडित कुमार गंधर्व की गाय की, पंडित कृष्णा राव शंकर पंडित की गाय की, पंडित देवधर की गाय की अब इनकी अलग-अलग नमूरे आप सुनें में पंडित आप सेंब है बंडित आ फिक इनकीस के ले लगान की दिश्ता माजी इसुटके अन नमदत दो कौश्ता इसुटके देगेम है त selection do कि देजी अर्सान नमूरे आप सब्सक्सवेर साय Canada कड़ा पलना पढ़ाई इश्या जतन जतन सो जती तही दोलना हल रावा तुझा सो राए नम दुखी लाएना पढ़ाई या लाव लाव रे लाव पढ़ाई या स्था से लाव लाव बढ़ाई या लाव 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 बहार आई बंगार बहार आई दादर मुर्पपईयाँ रादर मुरप पैया पिया पी बोले गदर आये बंबार बहार आये बंबार बहार आये रादर मुरप आये बंबार बहार आये बंबार आये बंबार बहार आये रादर मुरप आये बंबार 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 आ बहर बहर आजे दाद राव बूले बहर बहर आजे जल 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 इन मनाओन Treaty जलमल माखने लगाड़ थार नामी वर्माद कर दो भाड़ म flipped तेसे जनी हाले घड़नी bars ते आपने. मज में तां तेसे, तेसे जनी आठनी घड़नी अक्रताव को आपकोई नात शौना वैं अचित में ना. वैं मुश्त políticas का उन्या यह वाल में कल दोमार को कि अधर बाद सभाँ कि आल डाद सब्सक्राइह कि अधर बाद सब्सक्राइब या, आ, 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 आay,砂, जा है, सुना वो में, तो है पाथावा वार मिझाओ। कि लग घज खर भाल यह नब हो जो हुआ जो हुआ हुआ था झाल जो आप पघ आ पाल ए हुआ हर आप तर आप करो हुआ हा बार नहा हुआ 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 इडर नहाँ तर आप यह सब गायकियां एक दूसरे से अलग मालूम होती है लेकिन फिर भी सब गौलियर की ही गायकियां है और सब गौलियर के एक संपूर्ण एक अंब्रेला के अंदर ही आती है मानी जाती है तो गौलियर की इतनी विशाल गायकि एक अकेले घराने में खयाल गायकि की इतने रंग देखकर आश्चर होता है लेकिन यही तो है हमारे संगीत की विशेस्ता जिसने इसे चिरंतन बना दिया है हमारी आगे की यात्रा और भी रोचक होगी साथ चलते चलिए और देखते रहिए राग रंग शास्टर कसंद नमस्कार अ हमारी आगे क्यों अ कानी वारा यंप रज करकिए है क्यां मना मन आखते चलते बना देखते हैं आप देख रही है टीडी भार्दी तुमोरे सजन चले का तुम विनती करी तेरी पाव पड़े तोरे कितना मनायां फिर भी नहीं सुनी रे शक्षिरो मनि खुन्य आत्मा करुणातागर ज्यानेश्वर मंगदकारे अंतर्यामी तैजि किगागर ज्यानेश्वर ज्यानेश्वर मैं आपको आगा किये देता हूँ अगर आप गोष्भारा के मामले में दखल अंदाजी करेंगे तो आपको बहुत महेंगा परेगा पानु बाबु मानते हैं कि बिटिस सामराज का विधान विधाता की देन है पानु अगरैंस एसा है तो मुझे विधाता से प्राथना है कि एसे सामराज कि इनष्छोंगी का श्राप देए सामारा विणॉई आया किसी चीज के कंए हो तो उसे पोजी ही ने कालता है और जब मिल जाता है तो चाहन से प्यार करता है निंदा बाहर से बैठ कर की जाती है लेकिन निर्ने लेने के लिए भीकर बैठना पड़ता है और सिर्फ घटना हो जाने से उसका दोष निर्धारिक नहीं किया जा सकते हुए मैं रिशिता भट आप सब का रंगोली में स्वागत करती हूं सब का सब का सब करते हूं सब और संगीछ सजी खास रंगोली में तो चलिए शुरुआत करते हैं इस रोमैंटिक गाने के साथ हिंदी सिनमा में इनी रंगों को म्यूजिक में भी पिरोया गया है रंगोली हर रावी बार सुबा आट बजे डीडी नैशनल पर कर रहा है सुर्यग्रे सरमौनिरत्नमा मरेंद्रा आचार्यसुनुम् ओर्मुदा सुर्यग्रे सरमौनिरत्नमा मरेंद्रा आचार्यसुनुम् ओर्मुदा का वेर्ननती निये चारुस्मेर मुझी मुझी जयादकलिदारं भा काजंप्रेट्चसुनुम् झाल झाल सुन्धरा कालेबरा सुन्धरा कालेबरा सुन्धरा कालेबरा सुन्धरा कले बरा सुन्धरा कले बरा सुन्धरी चित्त जोरा नंदे योडो केर्का धेरा सुन्धरी चित्त जोरा नंदे योडो केर्का धेरा सुन्धरी चित्त जोरा नंदे योडो केर्का धेरा परे ताप पारावारे सुन्धरी चित्त जोरा केर्का धेरा सुन्धरी चित्त जोरावारे सुन्धरी चित्त जोरा नंदे परदेईवा येने केंदो पुरुशरत्नमे नीतार परदेईवा येने केंदो एन्नो करुदी वालुम् एन्नो डों नुरियाडाते पोगुन्न करुदी वालुम्न एन्नो डों नुरियाडाते पोगुन्न एन्नो करुदी वालुम् एन्नो डों नुरियाडाते पोगुन्न अर्कमल्ले नुम् पोगुन्न थार्कमल्ले नुम् एन्ने करते येंडे करते बाचे लाबोटी ने य narrative कि अधीजिक है नू्सुन था कहले बारा शुक भाशिनिनी खेदिक्य अरुदे शुक भाशिनिनी खेदिक्य अरुदे सुभा मले द्रस्या भाशित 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 अरुदे कुर्णाराजे मनसेल्यान मरकुमों कुर्णाराजे मनसेल्यान मरकुमों तरजाब भुगुने इपोवाँ तरजाब भुगुने इपोवाँ तरेगानी आनु आद़ तरसा बोधुले निपोल तरीगा नी अनुवाद। परिचिल्गंदीटा पिले परिभव एदों वेला। पानि पेडनों में प्राहन सम्मा चेगा। पानि पेडनों में प्राहन सम्मा चेगा। पानि पेडनों में प्राहन सम्मा चेगा। कानि तामस इन्य कामकेले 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 चेगा। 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 कार्यम साध्यवाय दिर्वे कार्यम साध्यवाय दिर्वे कार्यम निरो विच्छाः कार्यम साध्यवाय दिर्वे कार्यम निरो विच्छाः कार्यम साध्यवाय दिर्वे कार्यम साध्यवाय दिर्वे इनारी ये पेडियो मौौ। आजोर मैंने ने चन्लर मोले था मानिने ने चन्लर मौले था मानिने ने इतो मान्यमल्ला सुमदे मान्यमल्ला सुमदे इतो मान्यमल्ला सुमदे मान्यमल्ला सुमदे आणो जैनिचो तेला आणो जैनो रचो तुंदामा जैनिचो तेला आनो जैनो रचो एवंध्रमी चो परया काली चो ये लंब्रमेच्चो पारयान कलिको नानिकानिन्य थेजेच्चो कलिको नानिकानिन्य कनलिच्चो जन्यमोडी केट्ट्टन अम्भुजाच्छी तिन्नन मुर्थाबवं अवस्षवाशु उंडू विन्नोर गुरोर सुधनोडात्त परिप्रवेन अर्नो जबान विवस्षवाशु पुनरित्त ओंचे बन्धम एंधिका तावा बन्धम यंधिका तावा चिंधित्त बन्धम एंधिका तावा चिंधित्त गुना ओकेयु मधि पंडू जढ़ीत्त गुना ओकेयु मधि मधिये, इन्डाले लिए, मारंदा दिये इन्डाले लिए, मारंदा दिये कुंधयाई वरु मिल्ला सम्चया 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 कलमतार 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 दर्म योडों निन्ने धार्म बात्नी आखेडुबा धार्म बात्नी आखेडुबा तर्म योडों योडों धार्म बात्नी आखेड धार्मों कि आप देख रहे हैं टीडी भार्थी क्या आपको भी है नौकरी की तलाश कैसे लोग हो रहे हैं साइबर क्राइम के शिकार वाइल लाइफ की दुनिया में क्या कुछ हो रहा है खास किस फिल्म ने किया बॉक्स ओफिस पर धमाल अपनी हेल्थ और फिटनेस को मत कीजिये नजर अंदाज जानने के लिए इन सभी सवालों के जवाब जुड़िए जीडी मॉनिंग शो के साथ मैं रिशिता भट आप सब का रंगोली में स्वागत करती हूँ आप सब का स्वागत करती हूँ सुर और संगीत से सजी खास रंगोली में तो चलिए शुरुआत करते हैं इस रोमैंटिक गाने के साथ हिंदी सिनमा में इनी रंगों को म्यूजिक में भी पिरोया गया है रंगोली हर रावी बार सुबा आट बजे दीडी नाशनल पर दाग गुलामी का धोया है जान लुटाके दीप जलाएं हैं ये कितने दीप बुझाके ली है आज़ादी तो फिर इस आज़ादी को रखना होगा हर दुश्मन से आज बचाके नया खून है नई उमंगे अब है नई जवानी हम हिंदोस्तानी हम हिंदोस्तानी तो देखिए देश भक्ति पर आधारिच प्रोग्राम स्वराज डीडी नाशनल पर रविवार सुबो नव बजे रात को नव बजे अठारोसो संतावन जब आजाद हिंदोस्तान के सपने ने जन्म लिया आये जाने उन वीरों के बारे में जिन्होंने सवतंत्रता की निवरक करे दिहास रश दिया थे भारत के एक वीर सपूत भासकर राओ बाबा साहब था उनका नाम नारगुंड करनाटक के थे वो शासक किये थे अनेक गौरवशाले काम थे बाबा साहब एक बात से चिंतित था नहीं उनका कोई उत्राधिकारी निश्चे किया एक संतान को गोद लेने का क्योंकि अगला राजा चुन्ने की थी बारे अंग्रेजी अफसरों ने ठोकराया प्रस्ता और किया उनका अपमान क्रोधित हुए बाबा साहब और जारी कर दिया बदले का फर्मान उत्तर भारत के स्वतन्फता संग्राम से हुए वो प्रेरित एकत्रित कर अपनी सेना को उन्होंने विद्रो कर दिया घोशित इस प्रकार दक्षिन भारत में भी वो ले आये करांती की ज्वाला और अंग्रेजों को प्राजित करने का कारेकाज समाला एक दिन ऐसा आया आफसर पास के गाउं में आया था जेमस बैंसन नाम का एक अंग्रेजी अफसर बाबा साब भोले नहीं थे अपमार और बोल दिया उस पर हमला ने मिर्तु की खाट उधार दिया उसे और पूरा किया अपना बत्मार ख्रोधित बिटिश राज ने किया नारगुंद पर वार धूल चटा दी बाबा साब की सेना ने हुई अंग्रेजों की हार कुछ समय बाद हुआ एक और लिट और अंग्रेजों ने गिरफतार किया बाबा साहिब को आखिर कार लगाई उन्होंने मात्र भोमी की जै और निसंकोच सूली को किया स्विकार थे वो ऐसे महापुरुष हस्ते हस्ते देश के लिए निवशावर कर दिये अपने प्राण भारत वर्ष हमेशा याद रखेगा भासकर राओ पाबा साहाब का महान बलिदान 1857 के जंग के किस्से आज भी हर भारत वासी के मन में जोश और उच्सा भर देते हैं ऐसे ही वीरों की प्रेणादायक कहानिया लेकर हम फिर लोटेंगे आजादी की अमरित कहानिया सुचना एवं परसारन मंत्राले और नेट्फिक्स दौरा परस्तुत दौर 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 आजादी की अमरित लोटेंगे सुचना एवं परस्तुत प्रोधिंग रिर्श केंडे बेली इने स्टेर इन्हार्श। अब्लिकंस चनके अ खए्ट प्रोधिंग रूज एक्टा में आधि आधिंग इल्डी आधिंग नेधिन रडिल्स इन्हें तोग फ्रॉजू जाग ऑ्रॉवन टूज हैं प्रूज इंचे लिए प्रुग्राइब ट्रूजए लिए इध सुम्मिति फिस्क लिए आप्लिएंग्पेशन नज्टेर स्टी या बॉलिए आप्लिए इन बारे दित्रों प्रूम ने सुम्मिति थ्टुनेर्व अंफ्सन प्रिष्ट एंच धि अल्शुवार मुईड़ ऑ The form is 15th July 2023. Candidates may call 011-2311-4313 for additional information. Krishna Kali, Krishna Kali, Krishna Kali. Kali Kali, Krishna Kali Kali. Kali, Krishna Kali. Kali, Krishna Kali, Krishna Kali. योग अंतर यात्रा का एक ऐसा अनुभव जिसमें स्वस्थ शरीर और स्वस्थ मन केवल एक महत्वपूर्ण पड़ाव भर हैं. लेकिन इसका अंतिम लक्ष्य अपने आप से जुड़ जाना है. आज दुनिया योग की शक्ति के आगे नत्मस्तक है. लेकिन भारती एकascular साथकों ने इस योग की शक्ति को योगो योगो पहले ही आत्मसाथ कर लिया था. भारत मुनी के नाट्य शास्त्र में भी इसका उलेख मिलता है. भारत के सभी शास्त्रियर नृत्यों और अर्थ शास्त्रियर नृत्यों का आधार योग ही है. फिर वो चाहे भरत नाट्यम हो कुचिपुडी या छाव नृत्य ये निहारी का सफाया है जो तीन दशक से कुचिपुडी नृत्य के साधना कर रही है साथ ही बेले नृत्य का अभ्याज भी करती है निहारिका ने कुछिपुडी, बेले और छो के संगम से एक अनोखिन रित्यशैली को जर्म दिया है लेकिन इस रित्यशैली की एक बांग है इसमें शरीर अक्यधिक लचीला होना चाहिए और इसलिए निहारिका योग का भी नियमित अभ्यास करती है सूर्य नमस्कार, सर्वांगासन, ताडासन, तमाम योगासनों के माध्यम से विना केवल अपने शरीर को स्वस्थ रखती हैं बल्कि योग तनाव भरे दिनों में उनके मस्तिश्क को भी शान्ती देता है सिर्फ कुछुपुड़ी में में काऊंगे, मैं काऊंगे कोई भी निर्ट, इवन में आपको काऊंगे जो हमारे वेस्टर्न डान्स मी हैं उसमें भी अगर वो योगा अपने आप में एक शुरू करें, बहुत इंपोर्टन है योगा क्या है अगर हम देखें, हम अगर उसको इंसाइक्लोपीडिया में डेफिनेशिं में ढूंटे है तो देखता है मिलाप, संगम, यूनिटी है। वित वित तिह हमारे अंतरातमा कीी unity है जो अंदर हमारे एक पुरी breathing space है oxygen लेवल है आपका जो healthy organ है वो उसमें एक unity आती है जब उसमें unity आती है एक dancer जो physically आप इतना exert करते हो आपका mental exertion होता है एक focus जो आता है वो योगा से ही आता है कलाकारों को भी एक स्पर्धा और तनाव से गुजरना होता है और योगना केवल उन्हें शारिरिक रूप से स्वास्थ रखता है बलकि इससे वे अपने आप से आध्यात में रूप से भी जुड़ जाते हैं आप किसी भी डांसर्स अगर पूछेंगे पंदरा मिनट का मेडिटेशन होता है और फिर योगा होता है क्योंकि आपकी जो एक कहते हैं वो हमारी हम अपने मन को तितली मानते हैं तो जब तितलियां जब यहां यहां उधर उधर जाती हैं उसको एक जगा पर उसको सहियम बनाने के लिए उसको कंट्रोल करने के लिए हमें योगा और मेडिटेशन चाहिए वो क्योंकि जब हम डांस करते हम हम नहीं हैं हम वो कैरेक्टर हैं और वो कैरेक्टर में एक संजीदगी लाने के लिए योगा बहुत इंपॉर्टन है ऐसा नहीं है कि केवल मृत्य साधकों के लिए ही योग का महत्व है बलकि मृतंदम जैसे मुश्किल वाद्य अंत्र को बजाने वाले वेत्री भूपती भी मानते हैं कि ध्यान और योग से ना केवल चित भीतर सशान्त रहता है बलकि कोई भी वाद्य अंत्र एक आगरता से सीखने में भी योग मदद करता है मेरे जो गुरू ने शुरुआत से जो तालिम जी है वो तालिम में मुझे नहीं लगता योग और संगीत कहीं अलग है उतना ही जैसे योग में आप सब कुछ भूल के बिलकुल एक शुन्नी में जाते हैं फिर इसको फिर एनर्जी अर्जित करने के लिए योग का बड़ा यूसफुल रहता है तो वैसा ही संगीत भी है संगीत को प्राक्टिस करते हुए शिखाते हुए हर तरीके से आपको बहुत क्लीन और बहुती क्वाइट माहिन की बहुत जरुवत है और बहुती संतुले नोने की बहुत जरुवत है योग भी साजना है संगीत भी साजना है तो एक रिशी मुनियों की वो भी विद्या है योग भी उनी की विद्या है प्रेतो अपने आप में एक खुशी की बात है कि हम भी उस पवित्तर गंगा के अंदर सिनान कर सके आज के शुब उपलक्षपे की योग दीवस्पी है और इंटरनेस्टल संगीत उच्थ सम्वी है म्रगंदम बजाने के लिए ना केवल मजबूत हातों का होना जरूरी है बलकि उसके तालों को याद रखने के लिए कलाकार को एक काग्रता का मंत्र भी सीखना होता है और इसमें योग महत्वपोर्ण भूमिका निभाता है योग आज पूरी दुनिया में फैल रहा है लेकिन योग हमारे शास्त्री मृत्यों का आधार है ना केवल ये शारीर को बढ़ाता है शरीर को दक्ष बनाता है बलकि इन मृत्य साधकों के मन को कैसे साधता है आज ही हम आपको बताने की कोशिश करेंगे बारत के शास्त्री नृत्य ही नहीं आर्ध शास्त्री नृत्य और युद्ध कॉशल विधाओंपर आधारित नृत्यों में भी योग का महटव अतुलिय है यहां ये बच्चे छो नृत्य का अभ्यास कर रहे हैं जो अपनी कठिन शारीरिक मुद्राओं और चपल शारीरिक संचालन के लिए जाना जाता है इस वक्त हम छाओ नृत्य की शिश्याओं, शिश्य चात्राओं के साथ में हैं जो लंबे वक्त से इस नृत्य का अभ्यास कर रहे हैं और योग इसमें उनकी कैसे मदद कर रहा है जानने की कोशिश करते हैं अपना नाम बताइए अभिशेख थोड़ा जल्दी है उसको कैसे देर से करना है या उसको किस गती में करना है उसको हम अपने हिसाब से क्याल्कुलेट करके तेज क्या धीरे कर सकते हैं जिसमें हमारा बहुत फोकस बहुत डेडिकेशन और बहुत ही महनत लगती है तमरा आप कब से चाहुनृत्य का भ्यास कर हैं मुझे लगता है कि मैं वन एंड हाफ यर से चाहुनृत्य का अभ्यास कर रही हूं और जहां तक चो आधार योग जो है वह आधार है फ्लेक्सिबिलिटी की तो डांस को अगर मिक्स करते हैं तो इसमें चाहुनृत्य में इनर स्ट्रेंथ और फ्लेक्सिबिटी योग से दोनों को मिला के योग और चो दोनों ही महतपूर्न है हमारे लिए लेकिन डांस से कोई ऐसा एक मूब्मेंट है चाहु का या फिर योग का जो आपको करने में बहुत मज़ा आता है हां बहुत सारे है मैं कर सकती हूं जैसे एक चो में राधा चाली करके आता है वह आपको क मेरा नाम अबिकार शर्मा है और इस दिन में यह कहना चाहूंगे कि योग का मतलब है जोड़ना कोई चीज का जोड़ना मतलब योग तो हमारे अंदर इतने सारे दुख या पीड़ा के वज़े से बहुत सारी चीज़े तूट जाती है अंदर से तो एक तरह से चाहू काम करत उसे एक तरीके का यग्य है ये जिसमें अंदर से जो आपके अंतरात्मा भी है आपका पूरा शरी है वो जल उठता है वो एकदम अंदर से जो नेगिटिविटी है वो सबको बर्न कर देता है जानवरों के भाव भंगिमाए हो या युथ आधारित रणनीतिक मुद्रा है उन्हें निभाने के लिए शक्ति और लचीलेपन का समनवय आवर्शक है और इसमें योग एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है योग का आधार है क्योंकि छाओ में योग का संगम है और जो भी पोस्टर हम चोगा बनाते हैं तो बहुत सारा आसन से तो दूसरा क्या है कि छाओ एक इनारी स्ट्रेंट को डवलाप करती है और योग फ्लाक्सिबिलिट गोडी तो इन दोनों को मिलके एक संपुम चीज़ से करते हैं नी में स्ट्रेंट चाहिए मुझे मुझे सोडर में चाहिए तो इस चाओ पर इसको उंगरती है गंटों तक ऐसे मुश्किल और उर्जा से भरे नृत्यों का भ्यास करने के लिए ना किवल शरीर का स्वस्त रहना जरूरी है बलकि मन को भी संतुलित और उर्जा से भरा होना चाहिए और इसमें योगा भ्यास इन चाओ चात्रों की मदद करता है योगह करमशू कऊशिलम इसले में कहा है कि योगसे करम में कुशलता आती है हमारे कलाकार आज योग को अपना कर अपनी कला को बेहतरीन बना रहे हैं ना किवल भारत्य SM, 8D मिन बलकि वादि यंत्रों को कुशल्ता से बजाने में भी योग का महत्व है योग इन कलाकारों की एक कागरता बढ़ाता है और इसलिए आज ना किवल भारत में दुनिया भर में कलाकार योग को अपना कर अपनी कला में अपने हुनर में चार चान लगा रहे हैं आज जब की सारी दुनिया योग के महत्व को समझते हुए योग आधारित जीवन शैली को अपना रही है तब कलारी पच्यम का उल्ले करना भी ज़रूरी है जो भारत की प्राची इंतम मार्शिलार्ट विधा है ये नौईडा का कलारी पच्यम मार्शिलार्ट के इंद्र है और यहां 5 साल से लेकर 50 साल की उपर के लोग इस विधा को सीखने के लिए आते हैं तलवार बाजी हो लठ चलाना कलारी पच्यम की सूजी मुद्रा जिसमें जमीन को छूते हुए नीचे बैठना पड़ता है बिना योग को जाने इस कौशल को सीखना मुश्किल है तो मेरे हाथ में अभी यह तलवार और ढाल है जो कल्यारी पच्ट में इस्तमाल किया जाता है और यकीन मानिए बहुत भारी है अगर मैंने कल्यारी पच्ट को अगर इसकी प्रेक्टिस की होती है तो शायद इसका उठाना मेरे लिए कुछ आसान होता लेकिन कल्यारी पच्ट में ऐसे बहुत सारे मार्शिल आर्ट फॉर्म्स और बहुत सारे आसन और बहुत सारी विधाये हैं जो ना केवल आपका आत्मिश्वास बढ़ाती हैं बल्कि आपके शरीर को फिट रखने में भी मदद करती हैं आस बात ये है कि इस मार्शिल आर्ट फॉर्म को लड़कियां सीख कर ना केवल अपना कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ा रही है बलकि जब वो बाहर निकलती है तो उन्हें एक अलग तरीके की सुरक्षा का एहसास होता है वे किसी पर भी सुरक्षा के मामले में निर्भर नहीं ही रहती है बरसों से कलारी पट्यम सिखार है गुरू शिंजो मैथ्यू मानते हैं कि कलारी पट्यम और योग भाई बेहन जैसे हैं और योग को अपनाने से छात्र अपना शरीर और मन दोनों साथ सकते हैं कि अधिन दफिनिटली योग एक हमारे बारत के एक एक चीज है जिससे हमारी पूरी बारत की जो नाम विशुबर में हम लोग ने योग के मादिम से स्तापित किया है तो कलरी को अगर हम जैसे कुछ लोग का सोच नहीं है कि कलरी पाइट को हम बहुत चोटे से करना चाहिए य योग को किसी भी विक्ति आयू के लोग कर लेते हैं लेकिन यह है कि कलरी पाइट को समझना जरूरी है कि हम सिरब यही देखते है कि कलरी में बच्चे तलवार उठाके उचलके मारते हैं डंडों से मारते हैं लेकिन कलरी के चार बाग है तो पहला बाग का नाम है मेही तार तो हम बोल सकते हैं कि योग और कलरीपाइट एक दूसरे के बाई बाई या बाई बैन है हम यह बोल सकते हैं कि शुरुवाती तोर में इवन तो दिस आर्ट शूट स्टार्ट अर दिए जोप सिक्स और फाइव और सेवन यह उमर अच्छी होती है बच्छों को सीखने के आपको अपने शरीर में प्राण का मूवमेंट का आपको जागरु करता है अपने बारे में सारी बिमारियों को अटाता है कलरी का सेम यह है क्योंकि इनलों के रूट एक ही है भारत देश तो इनलों के रूट एक ही है तो इनका मकसद भी एक ही है अपने ही शरीर को इतना ब इस मार्शिल आर्ट पॉर्म में योग की एहमियत को समझते हैं. योग केवल अपने शरीर को फिट रखने का माध्यम नहीं है, बलकि एक स्वस्थ जीवन शैली का आधार है, और इसलिए योगा की तरह केवल भारत में ही नहीं, विश्विभर से लोग आकर्शित होते हैं, उससे जुड़ने की कोशिश करते हैं, और योग कहता भी है आपसे कि खुद से जुड़िये, खुद के बीतल शाकिये, और आज एक ऐसी योगा प्रेक्टिश्टर से आपकी मुलाकात करवारे जा रहे हैं, जो यूँ तो इस्राइल से हैं, लेकिन ना केवल योगा को, बलकि पूरे भारत को उन्होंने अपना बना लिया है, और वो अपना अपना परिचाह खुद देगी, मेरा नाम अदी रफैली है, योग आज ना केवल स्वस्त जीवन का आधार है, बलकि दुनिया को जोड़ने का काम भी कर रहा है, ये इस्राइल से भारत आएं फितनेस इंस्ट्रक्टर एजी रफैली है, भारत किसी और काम से आएजी को यो योग प्रशिक्षन भी दे रही है, ये मानती हैं कि योग में ना केवल खुद को जोड़ने की ताकत है, बलकि ये दुनिया को भी आपस में जोड़ता है वितनी हैं को रैदी को फ्र गईस्तिक्त ना करते हैं और स्च़ी को योड़तार प्सेज़े वह चिता कर में यहां काrico के अवेश्बेटर प्सी चीना के चीट वेपकर क।द के अव्या से भारती कर देएना प्रलत मैंथtenों इसीट तो ये स πα Green visual a rooms, लोन में भीड़न कोई और साथा अपना है मैं में में अपनी भाइचा ये कि वह झांण, ध fish को सम्हें गेंदा जो है इम टौद में भाइचा मारा पंदियूों, थिएय निवां को तैनी कंजी में को जोके साहला है योग अपनाने से पहले एजी को तनाव और अनिद्रा की शिकायत थी लेकिन योग से जुड़ने के बाद उनके जीवन में सेहत से जुड़ी समस्याएं अब ना के बराबर है 45 साल की हैं लेकिन योगा की मदद से ना केवल फ्लक्सिबल महसूस करती हैं बलकि अब उने गहरी नीन भी आती है योग कलाकारों की साधना का आधार ही नहीं उनके संपून स्वास्त का स्तंब भी है ये सिंग्दापूर में रह रहे ही भारतिय भरतनाट्य मृत्यांगना मृत्य निर्देश, शिक्षाविक और योग गुरू नेहा मंदल चक्रवर्ती हैं बहुत कम उम्र से ही भरतनाट्य मृत्य की साधना कर रही है भरतनाट्य में लीन उनका शरीर और मन योग की उंगली था कला की ऐसी रंगोली रच्चते हैं जिसमें उनकी देह अभिव्यक्ती का एक सुन्दर आभा मंदल बना देती है उनकी नृत्य मुद्राय हों या योगासन साबचे लगता है कि योग और नृत्य मानों एक ही सिक्के के दो पहलू हों योग नाकेवल भरत नाच्यम की साधना में उनके शरीर को एक सुन्दर लचीला पन देता है बलकि कंटमप्ररी और जैस जैसे पाश्चात्र नृत्यों में पारंगत होने में भी योग ने उनकी मदद की है नेहा मंडल जैसी कलाकारों की नृत्य और योग साधना साबित कर रही है कि भारत के इस प्राचीन धरोहर को क्यूं आज सारी दुनिया अपना रही है मुझे ऐसा लगता है कि एक रत्यांगना के लिए या एक आर्टिस्ट के लिए एक फिजिकल, मेंटल and emotional well-being का होना बहुत ही आवश्यक है हम अक्सर अपने स्थूल शरीर पे तो बहुत काम कर लेते हैं लेकिन हम ये भूल जाते हैं एक साधना को एक दिशा दिखाने के लिए एक mental well-being का होना बहुत ही जरूरी है उसी अनुसार मुझे ये लगता है योगा एक बहुत ही holistic practice है जो महरिशी पतंजली है जिन्होंने योगा सूत्रा की रचना की है उनका पहला सूत्रा इन पतंजली के योगा सूत्रा में है योगस चित्त वृत्ति निरोध है योगा से चित्त मन की जो वृत्तिया है जिससे कि आप अपनी साधना से भटक सकते हैं आप उन सब को अपने अंदर सीमित करके अपने साधना को एक नई दिशा दे सकते हैं तो मुझे लगता है कि हर एक आर्टिस्ट के जीवन में एक योग का होना बहुत ही आवश्यक है नेहा की निर्ति में जो संतुलन है योग उसका आधार है उनकी मुद्राएं सधी हुई और सटीक है और ना किवल शरीर को मजबूत और लचीला बनाने में योग उनकी मदद कर रहा है बलकि प्राणाया और श्वास को नियंत्रत कर लेने की उनकी कला उतकरष्ट कलाकारों की सूची में उन्हें लाख़डा कर देती है योग शरीर को साधता है मन को उर्जा से भर देता है और एक कलाकार को अपने से जुन्ने में मदद करता है अंतरमन की जहनकार सुने प्रधान मंत्री नरिंद्र मोदी ने जब सारी दुनिया से योग से जुड़ने का अहवान किया तो उनका इशारा उस दुनिया की तरफ था जिसका आधार स्वास्थ है आनंद है शांती है और योग इसी जीवन का आधार है इसी योग को अपना कर ना किवल आम जन बलकि कलाकार भी सफलता की उचाईयों को छू रहे हैं उम्मीद है योग और कला की जुगल बंदी पर हमारा ये खास रंग तरंग आप सभी को पसंद आया होगा फिलाल आज मुझे और मेरी पूरी टीम को दीजिये अनुमती नमस्कार आप देख रहे हैं डीडी भारती अपने बिजी डे को दीजिये एक परफेक्ट स्टार्ट यहां होगी आप से जुड़े तमाम मुद्दों परबात दूर दर्शन का खास शो आगया है आपके पास डीडी मॉनिंग शो सोमवार से शुक्रवार सुभा आठ से नौ बजे सिर्फ डीडी नैशनल पर फिरनी जैसे काली आखे जिसकी वो है क्रिश्न कली होनी की बाते न जाने कोई सितारों के फेरे में क्रिश्न कली क्रिश्न कली क्रिश्न कली क्रिश्न कली अठारो सो संतावन जवाजाद हिंदुस्तान के सपने ने जन लिया आए जाने उन वीरों के बारे में जिन्होंने स्वतंतृता की निवरह क्रितिहास रश्टिया बहुत समय पहले थे इस्ट इंडिया कंपनी के एक चाबास सिपाई नाम था मंगल पांडे उनका थी स्वतंतता संग्राम की आग जलाई बाइस वर्ष की आयो मेहीं हुए वो बिटिश फौज में दाखिन देख स्वार्थी अंग्रीजों को ठाना आजादी करनी है हासे दुख भर गया था हिर्दे में और मन में था गुसा हिल गया बिटिश राज जब हुआ ये महान किस्सा जानवरों की चर्वी से निर्मत आई एक नई कार्तूस सैनिकों की धार्मिक भावनाओं को पहुंची ठेस बेख अंग्रेजों की ये करतूत विद्रो का बिगुल बजा दिया मंगल ने कार्तूस को किया इंकार हाजिर हुए देश की सेवा में और लगाई करांती की ललकार क्रोधित हुए अंग्रेजी अफसर दिया मंगल की वर्दी और हथियार चीनने का आदेश उन्हें मौत के खाट उतार दिया मंगल ने और दिया हर भारतिये को इस संदेश जागो उठो हे भारत माता ने पुकारा देख ऐसा जुनून राजा रचवाडे सैनिक मस्दूर सब में भड़ उठा अंगारा भैवीत बिटिश सरकार ने चलाया मंगल पर मकदमा कटोर मिली सजा भासी की लेकिन अब हर जगा मच गया क्रांती का शो ब्रान त्यागे मत्र भुमी के लिए एक अकेले थे वो हजारों अंग्रेजों पर भारी मंगल पांडे के साहस की मिसाल से हमेशा जलती रहेगी देशभक्ती की चिंगारे आशा है कि देशभक्ती से भरकूर ये कहानियां सभी भारतियों के मन में जोश और उत्सा भर देंगे आजादी की अमरत कहानियां सूचना एंपर सारान मंत्राले और नेट्फिक्स द्वारा प्रस्तोत स्वाद और समपूर्णता का उत्ता महसा कौन नहीं चाहता स्वादिश खाना बनाना कौन नहीं चाहता पर्फेक्ट कुकिंग करना वाह क्या तेश है मैं आपको आगा किये देता हूँ अगर आप गोष्भारा के मामले में दखल अंदाजी करेंगे तो आपको बहुत महँगा परेगा पानु बाबु मानते हैं कि बिटिश समराज का विधान विधाता की देन है अगर ऐसा है तो मुझे विधाता से प्राथना है कि ऐसे समराज्य कि नष्ठोने का श्राब देए समारा बिनोई किसी चीज की कमे हो तो उसे भूज ही निकालता है और जब मिल जाता है तो चाहन से प्यार करता है निन्दा बाहर से बैठकर की जाता है लेकिन निर्णे लेने के लिए भीतर बैठना पड़ता है और सिर्फ घटना हो जाने से उसका दोष निर्धारिक नहीं किया जाता है आजादी के इस समारों में हमारा उदेश केवल उन नायकूं के बारे में ही बताना नहीं है जो गांदी जी के नित्र तुम्हें आंदोलन में शामित के लिए हम उन हजारों नायकूं के बारे में भी बताना चाहते हैं उन्हें श्रदान्जली देना चाहते हैं जिन्होंने गांदी जी के संकुरू साल पहले से इस देश में जगा जगा अपने आजादी को बचाने के लिए संदर्स किया ये चिता की अगनी भले ही पुच जाएगी पर मेरे सेदे में जलरी प्रती शोत की अगनी तब तक नहीं बुचेगी जब तक मैं इन अंग्रेजों को खाक में ना मिला दूँ मुट्थी बारा क्रेस और हमारे विशाल देश पर राज करने का सवपने देखते हैं परामिन के सवपन को चकना चूर कर देखें लोहे का सीना रखने वाले यूद्धा दोबोसे नहीं ड़ते हैं यह Süकाल में दर्शकों को हम जो भारत का स्वाधृंता का स्वराज नर्ण में हम दिखाएंगे दर्शकों को बहुत सी ऐसी वाते हैं जो अमारी स्वाध्िंता यह सोतनता के बारे में नहीं पता है जब तक मैं इन दुष्टों से अपना राज यह वापस नहीं ले ले थी, मैं चैन की सास नहीं लूंगी यहता शेवाजी है, इमका संगार करना ही होगा, अपनी मातरु भूमी के लिए, स्वराज के लिए यह शेरियल एक सादारन मनुरंजक सीलियर ही नहीं है इस सीरियल में जो बातें कहीं गई हैं, जो दर्शे दर्शाये गए हैं, जिन नायकों के बारे में बताया गया है उन नायकों के बारे में जो तथ्षे दिये गए हैं वो तथ्षे और भी जग उपर कहीं म्यूजन में कहीं लाइबरेरीज में कहीं महतपून पुस्तपू में और ठुकडू में हर जगा मौजूद है हमने केवल उसे संक्रित करके आपके सामनी समधर रूप से तेश किया है झाल सोमनात की इस धर्ती से संस्कृति का पर्चम लह रहा रहा है सोमनात की इस धर्ती से राष्ट्रियता का बोध हो रहा है और सोमनात की इस धर्ती पर सौराष्ट्र तमिल संगमम का अद्बुत नजारा हमको देख रहा है नमस्कार स्वागत है आप सभी का डिडी न्यूस पर एक भारष्ट्रेष्ट भारत के इस खास कारकम में मैं हूँ आपके साथ मनीश बाजपेई महान भारत की अस्मिता का प्रतीक है गुजरात के समुद्र तट पर स्थित प्रथम जियो दिरलिंग सौमनात था सदियों पहले सोमनात पर हुए लगातार विधर्मी आक्रमणों के कारण गुजरात के सवराष्ट्र क्षेत्र से तमिलनाडू प्रदेश में हुआ था बड़ी संख्या में नागरिक स्थानांतर तमिलनाडू में रहने वाले सवराष्ट्र के उनहीं मूल निवासियों के जीवन और योगदान को वननित करके भारत की सांस्कृतिक एकता को उजागर करने के साथ माननिय प्रदानमंतरी श्री नरेंदर भाई मोदी के एक भारत श्रेष्ट भारत के संकल्प को चरितार्थ करते हुए गुजराच सरकार ने आयोजित किया सौराष्ट्र और दक्षन के तमिल नाडू की संस्कृतियों का मिलन कराता एक भव्य महच्चप सौराष्ट्र तमिल संगम सौमनात की इस धर्ती से सौराष्ट्र तमिल संगमम का ये कारकम वाकई बेहद अद्वत और एक तरीके से कह सकते हैं कि अद्वतिय नजारा पेश कर रहा है इस पूरे कारकम के बारे में इसके महतों के बारे में हम आपको बताएंगे आपके इस खास कारकम एक भारत और श्रेश्ट भारत में कि अच्छा कर दो कि अच्छा कि आपके अच्छा कि मुझे खुशी है जिस तरह से तमिलाडू में उस्जा का बातावर है सवराष्ट में उस्जा का बातावरण है यह संगम है देश के कलचर का संगम है यह बुन्य काम है यह पवित्र काम है यह पवित्र कारी के साल चुड़े होएं साब तमिल भाय बहनों का में सोमनात की दर्थि पार आर्दिक हार्दिक स्वागत कर दो झाल झाल आख इंद निगल्चील, परियादै कुरिया बारत प्रदमर इपड़ी पट्ट वर निगल्चे मुन्नेड़ुद्ट जन्दपिन्पदान। नाम यल्दाम इपड़ी पट्ट वोरु सरित्थिरम इरुकरद यन्पदे नाम केल्वी पड़ुद्गरों अधनाल उगल्चील, अनईवरुकुम नंड़ी, नम भारत प्रदमरुकुन नंड़ी, वेट्रुमययः विल्थ्टुवों, ओट्रुमययः वलर्थ्ट अड़ु अर्परित अर्परित कुंड़ ओग, सवराष्रा तमिल संगमत तै, वना प्रदांसी नरेद्रवाय मोदी नो मंत्र छे, एक भारत, सेष्ट बारत, तो आपेल प्रदेश्वों आवा संगम थी, केवा केवा कारेक्रमों ने उच्छों थक्ये, आपने वदू ने वदू का यह संगम, दो प्रदेशों के लोगों का यह मिलन का एक कारक्रम भर नहीं है, बलकि भारत के सांस्कृतिक वैभों का एक पामन महोत्सो है, आज उस तक अपनी पैत्रिक भूम से अलग रहे, इस समुदाय को मानि प्रदा मंत्री मोदी जी के प्रयास से, न सिर्व अपनी पैत्रिक भूम पर आने का आप जब को आउसर मिला है, बलकि इस मिलन को एक महोत्सो के रूप में बनाने का भी सौभा के प्राप्त हुआ है, यह के क्टेशन में सबी लोगों, उस स्टेशन लोगों हमको वेलकम दीजिया, बहुत कुश हो गया, ठैंक्स तू, मोती जी पुर्चाहमान पुरे इले एंगल अनेवरुक्कुम् वरवेरुप उरुप कुटू थरुकांग, यंग इरंदी सौराश्चावेल इरंदी, एलत्ताल आइरमाण्ड़िक्व कुटंपाग, पुलंप एरंदी एंगल्थ मुध्यद्धियर्ग वालंदी इनत्थिर्कि इन् आपी पोड़ी थाहर आप्टा एंसले इल्एल एडिए पंद पार जाए पर नरी एल नरी प्रिमिस्टर नरीटर मोधी के बाट खेंक्ड पाराथ श्रेष्ट भाता भाता। We feel now today we are united India. There are differences but we are one and it is so happy that Mr. Modi has taken such a big initiative which is first time in the history and I wish, we all wish that this event should go very successfully. We have started that movement in 2006 to protect Ram Sethu in the name of Ram Sethu protection movement. We have started here at Rameshwaram. Then I have travelled throughout the nation. I got everything. I think scientific documents. So religious scientific documents. I am the son of the soil. I am from Rameshwaram. So we have started that movement. That movement has been done with all the nationalists, leaders, everybody, those who are from RSS, RSS, BGP, and all other organizations. They have won. And we had, up to, I first filed a petition in the subcourt of Ramanathapuram. We have started that legal battle from Ramanathapuram subcourt to, that is, that went up to High Court of Chennai. Then in Chennai, we got an observation. And then in the Supreme Court, we got a, we got yesterday order for that, an Indian order, still it is pending. So we have, for this, I have travelled throughout the nation and I met, and I met 168 scientists to give scientific documents that it is manmade. So we are all proud of doing that work, that work. Still now, now we want that to be declared as the national heritage site. I am Advocate Gopinath from Madrasa Ikot, Chennai, Tamil Nadu. We are all very happy to be here to attend this Saurashtra Sangamam. It has brought to the root of our Saurashtra people. We understand we have been migrated some thousand years back. We are happy to come back to our roots. We are son and daughters of the soil. We are very happy. We wish Gujarati people, Namaskar, Askitanga, Namaskar. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. कि आने वाले दिनों में आने वाले महिनों में आने वाले वर्सों में हमारी एकता और मजबूत होगी और हम श्री अर्विंदो और प्रदान मंत्री के उस आवाहन को दोनों को हम संपून करेंगे अपनी मेनत से अपनी एक जूटता के से सवराष्ट्रो तमिल संगमम के स्कारकब में हमारी मुलाकात एक ऐसे श्रक्स से हुई जिससे आपकी मुलाकात भी जरूर करना चाहेंगे पदमिश्री डॉक्टर टी एस चंदर शेकर जी हमरे साथ में और जो कि गैस्ट्रो के हैं विशेशक्य है यानि कि अगर आप समझ जा करने के लिए हमरा अंडर प्राइमिन से इतना आरेंज करिया है दूसरा है इदर एक साराष्रा कमुनिटी पाकेट भी है वो लोग ताउजन यस पहले तो अधर पहुंच गया वो मुहमध किल्जी आदा इन किल्जी उसका इनवेशन कारन इदर पहुंच गया वो तो पहुंच गया वो लोग अभी तामिल कमुनिटी से ब्लेंडिंग भी हो गया है वो उनका रूट्स देखने के लिए यह अरेंजमेंट किया है इतना बड़ी अच्छा है वो तो भूत गन्यवान हैं प्रदवन मंत्री के यह मेरा वाइब सर्मला जे आया है हम उदर से सावर कमुनिटी तामिल कमुनिटी इतना लोग आया है इस गुजरात में देखने पाई सोमना द्वारका आवर तो अब स्टैच्य ओफ यूनिटी सब देखे है बहुत ही कुछ लग रहा है हमका और भी इंकिन बांडिंग हो रहा है एक ही तारक मंत्रा है यूनिटी इन डाइवर के लिए वह अच्छा क्या है यह एक है यह एक है इस तामिल करके लगातार त्रेनो का आना और उसमें धाई सो से तीन सो लोग और लगबा की यह संख्या धाई से तीन हजार पहुंच रही थी निश्चित तोर पर हम कह सकते हैं कि यह धाई से तीन हजार लोग मैजए क्यातरी नहीं है बलकि संस्कत कि यह वो दूत हैं जो तमिलनाडू जाकर यह देश के अलग-अलग हिस्सों ज test कबां जरूर करेंगे कि हमारे देश पारत माता की जाए inhale फिलारा ऑपर च्ष ningún ब्रिक लेट बिड़ के ले तुरंधे आप मेलते हैं बस इस चोटिजब रेक के बाद वाँ, क्या टेंट है वेलकम बैक, ब्रेक के बाद एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है DD News पर एक भाराश रेष्ट भारत में मैं हूँ आपके साथ मानीश बाजपई एक जो जिजग थी लोगों के बीच में कि उन्हें तमिल नहीं आती हमें हिंदी नहीं आती, बोलने में कुछ सकुचाहट थी वो अब जिजग दूर हो रही है निश्चित तोर पर उनके बीच में प्रेम इसने का जो बंधन बंदराए वो जबरदस्त है थोड़े हावभाव से, थोड़े मुस्कुराने से थोड़ा थोड़ा तमिल और थोड़ी थोड़ी हिंदी बोलने से चीजें बदल रही है और सोचिए, ये तो हमें यहाँ पर दिख रहा है अगर ये नजारा पूरे भारत वर्ष में होगा तो सोचिए, किस तरह से सारे के सारे जन एक साथ प्रेम के इस अटूट बंधन में बंद जाएंगे और यही तो मानिय मोदी जी का लक्ष है कि पूरा देश एक राष्टियता के बोद से प्रेडित हो जाए हर कोई सबसे पहले भारतिय हो जाए हर किसी की पहचान भारतिय हो जाए और यही तो चीज यहाँ पर हो रही है तो फिलाल लगातार यह बाते चल रही हो लगातार हम आपको इस सौराश्ट रतमिल संगमम के बारे में बातें बताते भी रहेंगे रात के अंदकार में जब एक प्रकाश पुन्य भगवान सोमनात के मंदिर के शिखर पर पड़ता है तो पूरी की पूरी भारतिय संस्कृति का स्वरूप दीप्तमान हो जाता है सोमनात से लेकर रामनात तक की यात्रा का चित्र सजीव हो जाता है और इस बीच हजारों की तादात में मौजूद वो लोग जिनके मन में भारत के प्रति श्रद्धा है जिनके मन में वो आवेग है जो उनके चेहरे पर दिखता है जब कोई बात संस्कृत की करता है और यही पूरा चित्र हमारे समक्ष उपस्तित हो रहा था जब हम वहाँ पर मौजूद थे सौराऊस्टा अम् संकमम् I have the opportunity to visit Kujerath and the Sommanath temple Sommanath blessed us in a very well manner we are very very happy through this the Sommanath temple we learned about our history and the spiritual journey what the things have been done throughout the past year it's been started from DC's to DC's to a current generation we thank mr. Narendra Moody to like to give this opportunity for the South Indians to travel to North Indian have the exposure towards this journey and we saw this light and this thing sounds so that was much touching because the history was totally it's a scene we have seen it that is very much a hot touching that aeg bharat streshti bharat modi ji ka concept abhi bhi hain achi tari hain our Indian concept our sanat sanatana dharm abhi bhi hain we are all proud of modi ji and we are proud of this like karikram oh I see lagra by JC Khamnel kudhi wa hain per x kori kandar chalakya Tosamne dekha hoa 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 ke liye hameh bohuti bohut harik ko dhaniyawaat karte hain kabi light dhekhar kya aap sri dhapna bhagwan dekha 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 lagray the very grateful opportunities for giving me Gujarat government under raib marmori ji saurash to tamil sanagamam mein IRCTC ki bhi eek bade memika hai aur jisko lagata hain dhek bhi rehen aur sab loog isko samaj raha hain grup general manager rahul himalayan ji maujud hai unseem baat kerte hai west zone ke hai yeh aur inseem baat kerte hai rahul ji aap yeh joh poora karikram ho raha hai is karikram ko IRCTC kaise manage kar raha kitnye ah madab talinta se kitnye madab dedication ke sate me kar raha hai bata yeh namashkar pehle to IRCTC bhi bhot aapne aapko sohbhagyawan mehsus karthi hai jabh yeh sangamam ka karikram joh dousera karikram hai saurash to tamil sanagamam ka karikram IRCTC ko dhia gya to west zone joh hai puri land arrangements jasye ki aap jantte hai somnat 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 ndo dhin ka night se hai uske baad dwarka meh full day ka touring hai ke wadiyah meh ek dhin ka night se hai toh iski puri accommodation transportation logistics catering IRCTC gujarat government ke lakše se joh kaam kar raha eek dousere ko compliment karte huwe yathriyong ko bilkul world class facilities deyte huwe jiasi ki aap yathriyong se feedback bhi lese sakti hai toh iske alawah jab train shuru hooti hai 14 se 23 tarik tak madurai se dhas group chalye hai toh jab train shuru hooti hai toh raastte man ko jaga jaga khana breakfast lunch high tea or dinner ye kambi ircdc kar rahi hai aur jab log aate hai somnat meh so the moment they come in ircdc they feel they are in safe hands who shuru se da feel karte hai chai accommodation hotels equality as kafi achi hai surover potiko fern regenta is tarik hai hotel hai yaha par ya firoma kris cho dhwar ka mein kevadiyah meh prawek tent city hai is tarik hai hotel mahi wuhu bhoot acha mehsus karte hai khana bilkul world class hai aur is traikai se wuhu jab sangamam hoota hai joh mahasaurashtra oorijijen ke loog tamilnadu se aya hai yaha par to at home feel karte hai aur sari events activities chai somnat pahla jyotir link world ka irka darshan ho chai dwar kadi dwar kadiish ke darshan ho nageshwa temple rukmini temple aur kevadiyah meh ahm jayi nye puri city alak concept pae humare honorable prime minister na manai hai toh bhot relax feel aur phir uska jord jorda hoke passenger ki convenience ko dhyaan meh rakhte hoi ham logan aapna plan kiya 2-3 din joh hai mahi nahi yaha par aake reki ki thi aapne team ke sath mein we went to dwar ka we went to kevadiyah we were at somnat yahaan peh 3 star 4 star categories ke uske segment ke jitne bhi hotels thay un sare hotels ko hum nai visit kiya unke sath mein tie ups kiya aur joh best available tha market mein fern, surover, beacon, roma cristo in jiasse hi hotels hum nai liye joh log yahaan pe raha raha hai unko irc tc ki hospitality ki feeling karwana aur state or government ka joh spirit tha us spirit ko us ám ádmii tak pehunchanne ka humara buddhi tha hum nne unka breakfast typical south indian nature se unka dhufeher ka lunch inni hotels ke under typical south indian aur north indian ke combined cuisine se gujarat ke cuisine se match karte hoi kiya gujarat keiberayu jam hoi kiya resept horn h hu झाल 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 यह पूरा का पूरा जो हम वातावन यहां पर देख रहे हैं। यह इसने के बंधन से युक्त है। यह इसने हैं युक्त संसार है। यह वो संसार है। यह वो बंधन है जिसके लिए भारत जाना जाता है। यह वो बंधन है जो पूरी दुनिया में इकलोते हैं। भारत में ही दिखाई पड़ता है। यहां पर भाशा का बंधन हो सकता है। लेकिन भावनाओं का बंदन नहीं है, यहां पर हो सकता है कि आपको दूर से देखने में लोग अलग अलग दिखें, लेकिन उसके बीच में जो डोर है वो प्रेम की डोर बंदी हुई है, और यह दोर हमें यहां पर देखने को मिल रही है, जो हर किसी को एक दूसरे में हम होने वाला नहीं है, बलकि यह यात्रा अनन्त है, इसकी गाता अनन्त है, और इसके आयाम भी अनन्त है, यह महस और आश्टर तमिल संगम कारक्रम नहीं है, बलकि उन तमाम कारक्रमों की बुनियाद है, जो आगे आने वाले दिनों में हम देखेंगे, यह उन तमाम कारक् में नहीं हुआ वो अब हो रहा है देश एक नई शक्ति के साथ आगे बढ़ रहा है देश दुनिया में अपना नाम कर रहा है और वाकई भारत एक बार फिर से जगत गुरू की शेड़ी में आएगा क्योंकि हम जब सब एक होंगे और सब मिलके भारत को आगे बढ़ाएंगे तो निश्यत तोर पर वो सबना जो मानिय प्रधान मिंटरी मोदी जी ने देखा है वो जरूर पूरा होगा और ये एक भारत शेष्ट भारत की आत्रा है ये एक भारत शेष्ट भारत का खौब है जो पूरा हो रहा है अपने कैमरामेन सहयोगी सेंथिल कुमार और साथी आनंद कश्यप के साथ मैं मनीश बाश्वई इस कारकन को फिलाल यहीं पर समात करना चाह रहा हूं कि वे वक्त हमें इजाज़त नहीं दे रहा है लेकिन इस वाइदे के साथ कि फिर होगी आपसे मुलाकात तब तक के लिए नमस्कार मैं रिशिता भट आप सब का रंगोली में स्वागत करती हूं आप सब का स्वागत करती हूं सुर और संगीत से सजी खास रंगोली में तो चलिए शुरुआत करते हैं इस रोमैंटिक गाने के साथ हिंदी सिनमा में इनी रंगों को म्यूजिक में भी पिरोया गया है रंगोली हार रावी बार सुबा आट बजे डीडी नाश्नल पर एक नई सुभा एक नई उडान एक नया सफ़र मनुरंजन मस्ती और सेहत की एक नई शुरुआत सोमवार से शुक्रवार प्राधा हा आट बजे डीडी नाश्नल पर दूर धर दर्शन केंदर देली इन्वाइशन पर अगरदेशन, बीहाइ, A-Grade, and Top Grade artists from 16th June 2023 to 15th July 2023 in classical dance from interested candidates residing in Delhi and NCR. Applicants can collect the form for audition from the reception or room number 313 of DGDD. application form is also available at Prasar Bharati website https colon double slash prasarbharati.gov.in slash program hyphen guidelines slash duly completed application forms can be submitted physically or by post on the following address room number 313 third floor tower A Doordarshan Directorate New Delhi 11001 the form can also be submitted through email to ddmusicdancepvi at gmail.com last date for submission of the form is 15th July 2023 candidates may call 0 1 1 2 3 1 1 4 3 1 3 for additional information in Delhi 11 or 1 1 15th July 2020 to 12th July 2022 to 15th July 2021. यह भूमी सारु धरम संभाव की भूमी है काफिरो कोन की अवकाद जरूर दिखाना आस्था का मुल्य प्रगणों से अधिक होता है लुटेरे फिर मरने के लिए तैयार हो जो रूर सिर्फ अमारे ने लिजिन करे उस इंडिया का नामोंने शान को मिठा देंगे अब कोई भी मंदिर, किला या मजडित का निर्माण नहीं हो सकता हमारी सायता कीजिए धर्म परिवतन करने के लिए बिवश्च किया जा रहे एथने समय से हम सभी धर्मों के साथ शान्ती पूरवक रह रहे थे अब समय आ गया है इन पश्वों को खदेड भगाने का इननोंने धूर्तिता की सीमा को पार कर दिया है जीत या हार के लिए नहीं हम अपने अस्तित्व के लिए लड़ेंगे ट्रेडिंग करना तो चाहते हैं पर नहीं पता कैसे करें शुरुवाद बैंकिक से लेकर कोमोडिटी ता ग्रामीर सरकारी योजनाव से लेकर सबसीडी ता इन तमाम जानकारियों पर देखिए हमारा प्रोग्राम डिजिटल किसान हर रविवार शाम साथ बजे और पुनह प्रसारन मंगलवार शाम चार बजे सिर्फ दुरदर्शन किसान पर क्या भुला दे वो पुराने लोग ना करे कभी उनको याद क्या भुला दे वो पुराने लोग और भूले बीते दिन पीते दिनों के लिए मेरे यार जिसकी आदों में हम था मेंगे प्यार का ये जाम बीते दिनों के नार ये कहानी रानी का खूनी कौन उनी सो चौसट की सर्दियों में मसूरी आने के बाद मेरी पहली कहानी थी बहुत सर्दी थी और हर शाम अंगीठी के पास बैट कर मैंने निश्य कर लिया कि एक जासूसी कहानी लिखूँगा मेरा जासूस इंस्पेक्टर कीमत लाई शर्लोक हूम्स तो नहीं लेकिन बहुत ही रोचक इंसान है और रानी को मैंने अपनी मकान मालकिन के जैसा बनाया है जिसके साथ मेरी कुछ अनबन चल रही थी और बदला लेने का सबसे अच्छा तरीका मुझे लगा कहानी में उसका खोन करवा देना कुछ साल बाद जब मैंने उसका मकान छोड़ दिया तो वो सचमुच मर गई और कुछ अजीब हालात में जिसमें मेरा कोई हाथ नहीं था सच में परानी के खून होने से पहले मसूरी की बहुत सी यादे हैं रस्टी के बच्पन की उसकी मा और डैडी का अलग हो जाना मा का उसे छोड़ कर चले जाना या जैसे राजा गुल्षन की बहन वो अजीब सी रानी मुझे लगता है तुम सच बोलते हो सच बोलना तुम्हें मुश्किल तो नहीं लगता कभी-कभी यॉर हाइनस अगर मैं तुम्हें बताओं कि मैं राज कुमारी थी और अब रानी हूँ तो तुम मान जाओगा कोशिश करूँगा तुम्हें सच मुच उश्वास करना होगा मैं सच मुच एक रानी हूँ यह देखो देखो यहीरे जवारात यह सब मेरे हैं और यहीरे मोती और उसके डैडी का दिल्ली चली जाना फिर रस्टी की माँ उसके डैडी को छोड़ करके चली गई थी और डैडी की अचानक ब्रत्य के बाद उसे अपनी माँ और सौतेले पिता के साथ रहना पड़ा तब वो अपने दुख और अपने अकेले पन को शायद न बाटना चाहता था न मिटाना जवान होने तक वो अपने कलम से जीवन चलाने लगा और बहुत दोस्त बने कई बार किसी की मुस्कुराहट पर खुश भी होता रहा कभी कोई उस पर फिदा हो जाती रस्टी पूरी तरह से लेखक बन रहा को अच्छा बागे अच्छा बागे अच्छा बागे को अच्छा बागे को अच्छा बागे तुम अंदर जाके समान रखो मैं भी आके तुमारी मदद करता हूँ बस बस रहने दो मैं सब कुछ समाल लूँगा आदत हो गई है मुझे हाँ हाँ मुझे अपिक कितनी यादे जूर नहीं इस गर से लंदन में कुछ वर्ष बिताने के बार रस्टी ने वापस इंडिया आकर कुछ साल लिखा और नौकरी भी की काफी टूर की ये पत्रकार और फोटोग्राफर का काम करके और फिर वो वहीं पहाडों में आ गया एक बार पहाडों में रह जाए तो उसे वहाँ की पुकार सुननी ही पड़ती है पहाँ मुस्टी है ह 함 प्याँ मुस्दी अ बार ठार आम बार बच्चपन से अकेले भटकने की आदत ने उसको कई तरह के लोगों से मिलाया जिनों ने उसे बहुत प्यार दिया 11 साल के रस्टी का सबसे ज्यादा और गहरा रिष्टा हुआ एक 60 वर्षिय मिस मेकेंजी से रस्टी को आज भी याद है कि उन्होंने किस तरह से अपनी दोस्ती से उस समय रस्टी के अकेले बन को भर दिया था है कि अपना तुम और किसके परमिशन से यहाँ है कि तो बड़ी गलत बात है यह मिस और इस समय तो तुमको स्कूल में होना चाहिए था नहीं मिस आज स्कूल बंद है मैं इधर उधर पूलों को तोड़तों जा रहा था अच्छा तुमको फूलों का शौक है यह मिस मैं बोटन बॉंटन आरे बॉटनिस्ट कहो बॉटनिस्ट बनना चाहते हो अरे वाँ यह तो बड़ी प्यारी बात है आज कि जिस बच्चे से पूछो तो कोई सोल्जर बनना चाहता है कोई पाइलेट बनना चाहता है कोई यह जो आपने फूल तोड़े हैं इनका नाम भी आप जानते हैं क्या है यह बुखिला है पहारी फूल है इसका मतलब पूजा होता है और जो यह वाले हैं यह मुझे पता नहीं कौन से हैं अरे यह जो पॉपल वाले हैं ना यह तो मेरे गार्डन से लेके घर की बाहर तक प यह तो नहीं मैं से जब मेरे डाइडी यहां थे तो वही मेरे को सब कुछ बता रस्टी की किताबों से प्यार को मिस मैकेंजी पहले दिन ही समझ गए थी मेरे पास बहुत जारी किताबे हैं, लेकर उन में से एक इतनी बड़ी किताब है, जिसमें दुनिया के हर फूल के बारे में लिखा हुआ है, लिखा हुआ भी है, उसमें इलस्टूरिशन भी है, बहुत प्यारा, बहुत अच्छी किताब है, तुम देखना पसंद करोगे हैं? येस मेस, खड़े क्यों हो, बढ़ जाओ, फ्लोरा हिमालायनिसीस, एटीन हंड़नेटी टू में पप्लिश किये है ये किताब, सोचो, कितनी पुरानी होगी, और काफी कीम्ती होगी, मैं तो ये समझती हूँ, कि इस वात अगर सारे इंडिया में अगर कोई डूडने जाए और चूँके रस्टी ये नैचरल रस्टी लिखी हूँ किताब है, तुम देखो, इसमें हर जंगली फूल के नाम और इलस्ट्रेशन्स बनाए हुए हैं, कितनी महनत कियोगी पप्लिभाब, कितने जंगल के फूल है, इसमें अंगिनत हैं, अब आजकर किसी बॉतनिस की पा हाडों के चाओ, और फूलों को देखो, और ले आओ, ना, वो तो आराम से बैठके अपने मैक्रिस्कोप में से देख लेते हैं, मगर तुम ऐसा नहीं करोगी ना, रस्टी, तुम तो सच्मुछ पहाडों पे चड़ोगे, और अच्छे-च्छे पूलों को देखोगे, और उपर प्राइब के तुम गाल गया होगे, ऐसे ही करोगे ना? येस मैसं। कुम एज रखोगे पूलों कुम गॉत कुम गॉत कुम गॉत कुम गॉत कुम गॉत मैं वह बार गुम जा गुम गॉत आप बजार के तरफ जा रहे हैं? नहीं मेरा मन अवादी से दूर जाने का है एकांत में प्रकृती के बीच मतलब जंगल में बटकने जंगल में बटकने जंगल में बटकने I like the phrase कहा ना Gautam एकांत में शांती में चंताओं से दूर ये मेरी thought process के लिए अच्छा रहेगा है ना? बस गूमना गूमना सारा समय गूमना वसे ये करते भी क्या है? इंस्पेक्टर कीमतलाल का चरित्र मसूरी के कोतवाल पर आधारित था जो एक असमुक इंसान था हम हर शाम साथ बैठते और कभी कभार हम प्याला भी होते थे और ढूर को ठाज़ा कैसे? आप बधाईये तो दुगान बंद कर दिया अपने? यह चार दिया बंद सहाब यह बधाईये आपने कितने पिजे बढ़न की पहले तो आप बताईये आपने कितनों को पक्रा I mean, कितने चोड दाकों पकड़े आपने? कहां, Bond साब? अब ऐसे आपने थाने के वारे में विल्कु सही का? दफ्तर है, दुकान है, है? वैसे, लाल साब, आपको मुझे कुछ संसनी केसे केसे वारे में बताना आपना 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 कहां संसनी केसे, Bond साब? सुप्रेटेंडेंड होता तो दिल्चस केस सौफ की होते हमें वोई छोटे-मोटे चोल गरीब को अंदर की हमें नाथिंग स्पेशल वैसे, आजकल आप लेखकों पर भी अरुसर करना मुश्किल हो रहा है वैसे एक बात बताओ, आप मुझे एक पत्रकार समझने लगे और वैसे भी, मैं आपका बांडा नहीं फोड़ूँगा वैसे भी, लाल साब, हम राइटेस की एक ट्राजिडी होती है अगर हम हकीकत भी व्यान करते हैं, तो लोग उन्हें कहानी समझते हैं मिलकुल ठीक आपने, ऐसे बांड साब, काफी समय हो गया, आपके साथ महफिल जमाए हुए कानिया तो बंती रहेंगे, एक काम करते हैं, आज शाम कुम मिलते हमार्य अक्लाब गुड आइडिया, शाम कुम, रान इंस्पेक्टर कीमतलाल और मेरी दोस्ती पुरानी है, हमारी मुलाकाट शापूर में होई थी, कुछ चार साल पहले, जहां मैं कुछ काम से गया था, वो काम शायद आज तक नहीं हो पाता हूँ, अगर एक फरिष्टे की तरह, इंस्पेक्टर कीमतलाल मुझे नहीं मिलते ह आपी रस्टी बॉंड है, जी, मैं रस्टी बॉंड हूँ, और आप, मैं इंस्पेक्टर कीमतलाल मुझे, ये बिक लॉग बंगले को बेशने में आपको थिकत हो रही है, बल्गुल ठीक सोन आपने इंस्पेक्टर साप, हम, अच्छली मेरे नाना का है, दॉक्टर चाड़े जी नहां गेस्टाउस कोला और और मैं चाहता हूँ कि वो मुझे खरीदी, और ये ऐसे अपना समझ है, है? येस, हम, आप चिंता मत कीजे, मैं आपको एक दोस बेच दोगा, वो वकील है, घर के कागज़ाद पेपर सबहें आपको पास? येस, अफकोस मैं सारे पेपर और कागज़ाद अपने साथ लाया हूँ मैं डॉक्टर चैडर जी को समझा दूगा कि आपकी बात मान लेने में ही सब की भलाई है वैसे, आपके नाना अभी-अभी गुसरे? नहीं, इस्पेक्टर, मेरे नाना की मृत्य को काफी साल बीच चुके है अच्छ उफद इस प्रोफटी के बारे में अभी पता चला है अच्या मेरे नाना के बाई रहते थे थे वो दो लंडन चले गए उनके बेटे, जॉन क्लाग ने डॉक्टर चाधर जी को यह गर रहने के ले तिया है और रहानी की बात है जब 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 ज क्या बात है रश्टी जी ऐसे और कितने जाइदाथ हैंके नाम? अस पर आज़ा है नुट, नुट, इन फाक्त, इस वस अ बिग शॉप्राइज क्यान इस्पेक्टर साब, मेरे नाना चोड़े चोड़े शेयरों को जोड़े थे इन में रेल्वे लाइन बनाते थे और कब छोड़े शेयरों को जोड़े जोड़े उन्हों नहीं प्रॉपटी लेली मुझे नहीं पता वैसे, सचकों तो मेरे खाल सी आखरी सप्राइज है I was very curious, Inspector Saab, इस घर को बिग रॉक क्यों कहते हैं? कहते हैं, जमीन को खोटे-खोटे मत्टी से जादा पत्थर निकली हां इसलिस का दाम Big Rock रखागिया है Well, Inspector Saab, that sounds very probable, ला मैं Dr. Chatterjee से confirm करके आपको पता दोगा बढ़ वर द्रिंक्स, है? Sure आखर Big Rock के नही मालिक को पता तो होना चाहिए नही मालिक मतलब Dr. Chatterjee himself, at last Must I have a good sense of you, Mark Thank you, चलते हैं Sure Take care, चल आपको ओर्णेआ हैं Toh, आपको ते खुआ को अाहाँ आपको पता आपको अाहाँ Yeah But I have a good sense of you It's not in this place The heart of my heart I have a good sense of you Man I've got a good sense of you I always do this Can I have a good sense of you It's not a good sense of you I just do this You already know You gotta be a good sense of you This is not a good sense of you अजय। सबस्क्राइब ते लोक्स नाइब नाइब वाक्सटाइब as I walked home last night I saw fox dancing I saw a lone fox dancing कर दो दो, कर थे खाट है जोरा लोड्स हाट गूराए आपको लोड़ वा दान्स दिफ लोड़ दो जोरा लोड़ दॉंस दिफ लोड़ दिफ लोड़ दो सुन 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 हवा के थुण सुन सुन हवा के थुण सुन रात में पेडों में हवाए हुन हुनाते सुन गर्म हवाओं से सुखी घास गुन गुनाते सुन छोटे छोटे बल वेद रहे छुन छुनाते सुन सुबाते शबनम गिल्दे है तिपटी पाते सुन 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 हवा के थुण सुन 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 आकाश में चरते जान्द की धुन सुन सुन कंकरों का गुन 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 जन सुन कापती पत्तियों में समाती ये धुन्द सुन तब खामुशे सुन सकोगे तुम सुन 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 हवा के थुण सुन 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 हवा के थुण सुन हवा हाँ अपने बिजी डे को दीजिए एक परफिक्ट स्टार्ट यहां होगी आपसे जुड़े तमाम मुद्दों परबात दूर दर्शन का खास शो आ गया है आपके पास दीडी मॉनिंग शो अगर आप गोश भारा के मामले में दखल अंदाजी करेंगे तो आपको बहुत महँगा परेगा पानू बाबू मानते हैं कि बिटिस सामराज का विधान विधाता की देन है अगर एसा है तो मुझे वैधा से प्रात्हना है that गलनका थो युषिक किसी चीज के कमे हो तो उसे अभूजी निhteской ठालता है और जब मिल जाता है तो जां से प्यार करता है दूर जाता है बाहर से बैठकर की जात लेकर निर्ने लेने के लिए भीतर बैठना पड़ता है और सिर्फ घटना हो जाने से उसका दोष निर्धारिक नहीं किया जा सकता है गहां वो जाता है प्राप्टिय। पश्मीर की धर की रानी है सरता जिमाले है सचियों से हमने इसको अपने खूंच पाला है पश्मीर की धर की रानी है सरता जिमाले है सचियों से हमने इसको अपने खूंच पाला है देशी रक्षा की खादे हम शमशीर उठा लेके हम शमशीर उठा लेगे फिकरे पिकरे तारे है हम लेकल मिल इसको आपके एक रहर आखे एक है वह उपके एक है हम सच पार्टिय है क्पम अख थबवार्टियु है क्पम नाफ थबवार्टियु है हापनिम नीज जीएक है हाँआख जीए हां जीए हो खो खेक है हम उुट सब पार्टिय थे हम उुट सब पार्टिय थे हम सब भार्टिय है हम सब भार्टिय है घंदिर गुरु का देखी है यहां और हस्कित भी है यहां दिर्दा का है घरिया ले कहीं बुल्ला की कहीं है दा दिर्दा का देखी है यहां और हस्कित भी है यहां दिर्दा का है घरिया ले कहीं बुल्ला की कहीं है दा एक ही अपना राख है एक ही अल्ला काला है एक ही अल्ला काला है रन्ग भी रन्ग भी अख है लेकिन यग मज़िक एक है अपक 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 है हम सब भार्तिय है कर देखाध झाली आंखें जिसकी वहे कृष्न कली होनी की बातें नजाने कुई सिपारो हों कि कर फिर्ची कर निने क्रिश्नकली गृष्न कली कुछ हुदाओं के बारे में हम जानते हैं आज भी उन्हें आद करते हैं जिक बहुत सारे ऐसे जिनके बारे में हम सादा नहीं जानते हैं सवराज उन्ही की कानी क्या करति आए आए आप और हम मिलकर उनकी कानियों को जैंते हैं एक बाद फिर से उन्हें यहां करते हैं हर अभीवार सुबह और रात को नौ बजे और शनीवार रात को नौ बजे सिर्फ टीडी नैश्मेंग उन्दों कहा हुच़पप। हुआ हुआ है प्लाफ बाल कर दो कर दो दोगा रहता है कर दो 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 कर कर दो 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 प्रप्राइब बार प्राइब ग्राइब नहीं कर दो पर दो प्रागज की बड़ करन तो कर दो कर दो कर दो कर. झाल झाल आंइ प्रेपन आपक सर भी आपक सर दाल आपक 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 कि अफ़ पुछ पुछ पुछ। हुआ हुआ है हुआ है हुआ है हुआ है हुआ है कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो तो झाल झाल कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो है झाल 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 अलहर्मी अलवाद, अबूजाबरा, अलकलाफ, व्वार्णाव जाज़ाध जोच रूड़ुछी यजड़ुछी ने सब्सक्राइट सब्सक्राइब। there they are pusing along with the two captain the coaches river rink bento and ego sti mac sti mac of course the 1998 welcome player for croatia and croatia won the bronze medal the starts on that croatian team that was there he is on the screen for you आफ़्ट्राद करेंग बीडिडि़ दी पिए प्राद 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 एिप देप बीडिन खर भाल टार विर फट्राद करेंग तुट इट एज एंग राल यद दिस ट्री चॉप टरी टोट जयू घट ले इन खटन्री साय अलिजट्थ पर एंग यह थो बीड़िड अट प्रकोंके डियूंगा पंप्राइव यूको गे भी गचे लिक और चेजिए अजके लिए और स्साथा देवारीज कर दोड़े कि अर थाल हूंगा है में यह इनन हम खार विचीत कि वार कर्या jongी अपी Ma आई झाल आपक् Wij यह कौर सच आप्ट ले पी चाहन आँ टोछाओा अप आप इए अपर ले खाट चेव ओूट अधर चाल अट अ attendance focalمة Eason and I'm talking of 1956 in Melbourne winners of the gold medal in the 1951 Asian Games the bronze the gold medal again in 62 in Jakarta and the bronze in 1970 in Bangkok rich history for India drop down the pecking order in recent decades Kuwait the 1980 Asian Games Asian champions 1970s runners-up the team which figured in the 1982 World Cup in Spain the two building up on their strengths to regain lost glory at the Asian and the international level the game to be kicked off by India all set the referee along here it's going to be a little tougher to get the game underway the countdown begins there it goes India getting the game underway Anwar Ali with a long lob on the far side towards Chitri but clear away swiftly Qurt on the attack a nice back heel there attempted by the number 10 al-kaldi in the center of attack but Pujari spring the ball away and pushing it over the line in there for a throw-in to Kuwait from their left flank midway through the Indian Territory at the street continue I see them here in Bangalore the SEF Bangabandu Championship 2023 group A match deciding which team will place first which team second among these two Kuwait near a draw as I said and India need to win this match to displace them from the top Kuwait on the attack they have the ball of themselves coming up with a lock there on the far side but played far too deep and long for anybody's comfort it just rolls over the goal line there for a goal kick to India Amarindar Singh in place of Gurpreet Singh Sandhu in the goal here Sunday's Jingen also coming back to occupy his place as a stopper Mahmoud Kurnian got in place of Sahal the three changes there Mahesh Singh Noram intercepted and tackled their fouls as a referee Alam Ghir staying very close to the incident and it is Alinezi who's being penalized for that foul on Mahesh Singh Mahesh Singh Noram who scored his first goal for India in India close against Nepal playing alongside the player who scored goal 91 goals for India Sunil Chetri Akash Mishra back to Anwar Ali and now to Amarindar Singh inside his own at the top of his own penalty box over there back to Sunday's Jingen back to his goalkeeper and now push to wire on the left towards Anwar Ali back to Amarindar the Indians trying to get the Kuwait players out of their comfort zones and try and create an opening if they possibly can Pujari on the far side but puts it over the line throw in Kuwait from near the centre line on the left Al-Khalaf taking that throw in pushes it to his stopper on the far side there Al-Fahad dribbling past Mahesh Singh pushing it on the right towards Al-Rashidi Al-Rashidi a long lob into the box on the far side and a first time shot over there by the number nine Muhammad Abdullah goes sailing over the crossbar three minutes into the game Kuwait hovering around the Indian penalty box the number 23 on his screen there and there's goalkeeper Amarindar Singh plays the goal kick shot to stop at the chance over there that lob and that first timer blazing over the bar Aniruk Thapa on the far side trying to piece together a move there but then the ball played far too hard for Kornian's comfort that goes rolling over the touch line for a throw in to Kuwait from inside their own territory on their left flank Al-Khalaf there looking for an opening trying to find an unmarked colleague managed to do so but Jakes Jakeson Singh comes up with a tackle and the final clearance coming up there from Al-Fahad the ball bounding into the Indian area at the top of the 18-yard box there Amarindar Singh playing it short for Anwar Ali surveying the field coming up with a long chip past the far side towards Kornian once again there but the header coming up there from Al-Rashidi back to his own goalkeeper Marzok who played the first game but was on the bench for the second come back into the playing 11 as that goalkeeper is not and this could be dangerous over there but the flag going up there for offside a foul there by Al-Khaldi on the goalkeeper and Ender getting a free kick Jakeson Singh on the far side Tapa Tapa to Kornian but Kornian once again flagged offside there on the far side the crowd up on its feet hoping for an Indian move into the box but that wasn't to be freaky quit from the left flank here it is ball given away Tapa in turn towards Mayesh Singh Mayesh on the far side to the overlapping Akash Mishra into the box comes up with a lob over there Churyal Chetri not able to get to that lob tries to come up with a first time connection but just missing it by inches a first time worried by perhaps have got him something but it came in a little late for that cross over there and the chance going a begging the crowd all excited with that first chance created by India Mayesh Singh, Jakeson Singh on the far side Pujari, Kornian with a lob into the box once again there but there's no player around to take advantage of as it's been cleared away by Al Fahad over the touchline giving India a throw in from inside the Kuwait territory on the left flank Akash Mishra the number 6 on your screen looking for an Anmar Kulik plays it to Anirut Tapa the number 7 inside the Kuwait half over there pushes it back towards Jakeson Singh in the center circle onto a Sunday's Jingan there Jingan to Nikhil Pujari on the far side India launching an attack from the right intended for the right flank there but intercepted and cleared away by the Kuwait defense a long chipped pass on the far side there intended for Alan Aziz he's chasing it out there it is that chance for India that lob there from Akash Mishra the number 6 and Sunil Chetri just about unable to get to that near the Kuwait near post Mayesh Singh once again pushing it to Anirut Tapa Tapa losing out there on towards the right Al Rashidi on the far side Kuwait launching an attack on the right but this was once again there is Alan Aziz in the floor they all work in the middle and the other side I don't know